Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 20th of October 2022. तो गाइस आज है तारीख 20 अक्टूबर 2022 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाके ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है कुरिल आइलैंड्स को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2020 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, हमने काफ़ी बार पढ़ रखा है, आप आराम से सॉल्व कर पाओगे। बात यहाँ पर की गई है एक टर्म के बारे में। एक टर्म है जिसका नाम है वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट। ये जो टर्म है ये कभी-कभी न्यूज़ में आपको देखने को मिलती है। आखिरकार इस टर्म को किस चीज़ से रेफर किया जाता है ये आपको बताना है। नीचे ऑप्शन दिया गया है, option A crude oil, option B bullion, option C rare earth elements या फिर ऑप्शन डी यूरेनियम। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और आते हैं आज के सबसे पहले आर्टिकल की तरफ। आज के फ्रंट पेज पर दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको नज़र आते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको जो भी आर्टिकल मैं पढ़ाता हूँ उसके बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में सारी चीज़ें कवर करवाता हूँ और सारी इन्फॉर्मेशन नोट्स के फॉर्म में आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। जैसे कि आज का जो ये पहला आर्टिकल है, इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से लिंक कर पाओगे। बात क्या की जा रही है, दिल्ली के अंदर जो रहने वाले लोग हैं इनको जेल में डाला जा सकता है। आखिरकार क्यों? रीज़न है दीपावली पर अगर वो फायर क्रैकर्स को बर्स्ट करते हैं यानी कि पटाखे जलाते हैं तो। अब ऐसा क्या बोला गया, आओ थोड़ा सा डिटेल्स हम लोग लेकर चलते हैं आर्टिकल के अंदर। बोला यह जा रहा है कि बहुत सारे लोग आप देखोगे दीपावली पर पटाखे वगैरह जलाते हैं, जिससे एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, आपको आर्टिकल में देखने को मिलेगा। देन मेंशन यहाँ पर किया जाता है कि जो लोग हैं अगर वो दिल्ली के अंदर पटाखों को ख़रीदते हैं, उनको जलाते हैं, तो लगभग उनके ऊपर दो सौ रुपये का फ़ाइन भी चार्ज किया जा सकता है या फिर छः महीने की जेल भी हो सकती है। ये सारा अनाउंसमेंट यहाँ पर अभी कल ही किया गया है, जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं गोपाल राय, इन साहब के थ्रू। इन्होंने मेंशन किया कि देखो जो खरीद रहा है उसके ऊपर तो ये कार्रवाई चलेगी चलेगी, और साथ ही साथ में जो बना रहा है, जो सप्लायर है, जो उसको सप्लाई कर रहा है बेसिकली, उसके ऊपर भी यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये का फ़ाइन हो सकता है और तीन साल तक की जेल हो सकती है अगर वो इन पटाखों को अपने पास में स्टोर करता है, प्रोड्यूस करता है या इन पटाखों को बेचता है। तो अगर ये कोई काम कर रहा है तो फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फ़ाइन या फिर यहाँ पर तीन साल की जेल दी जा सकती है। ये बात यहाँ पर क्लियर की गई। फिर बोला गया कि देखो पिछले महीने ही सरकार ने इसके ऊपर बैन लगा दिया था कि जो भी फायर क्रैकर्स होंगे उनका कोई प्रोडक्शन नहीं होगा, उनको बेचा नहीं जाएगा। और ख़ासकर पिछले साल क्या हुआ था, मैं आपको पिछले साल की बात बता रहा हूँ, ग्रीन क्रैकर्स को अलाउ किया गया था, कुछ ऐसे पटाखे जिनसे पोल्यूशन होता तो है लेकिन कम होता है, तो ग्रीन क्रैकर्स को अलाउ किया गया था। लेकिन अब की बार ग्रीन क्रैकर्स को भी यहाँ पर इसी में इंक्लूड कर लिया गया है, मतलब उसके ऊपर भी बैन लगा दिया गया है। कब तक के लिए बैन लगाया है? एक जनवरी 2023, ताकि बीच में बहुत सारे फेस्टिवल्स हैं उनको एक तरीके से आप कह सकते हो कि हम लोग पोल्यूशन फ्री बना सकें। साथ ही साथ में यहाँ पर मेंशन किया जाता है हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर के थ्रू कि लगभग 400 लोगों की जो टीम है या फिर 400 टीम मेंशन किया गया है, इनको बनाया गया ताकि ये जो बैन लगाया गया है ना, इसको अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा सके। ऐसा ना हो सिर्फ नाम का ही बैन हो और सभी जगह पर पटाखे बिक रहे हैं और फिर जलाए भी जा रहे हैं। तो वो बात यहाँ पर मिस्टर राय साहब मेंशन करते हैं। आई होप आपको यहाँ पर क्लियर हुआ। तो छोटा सा आर्टिकल था। अब इस आर्टिकल का बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिरकार ये सारी चीज़ें हो क्यों रही हैं, ठीक है ना। तो आओ मैं आपको यहाँ पर उसके बारे में समझाता हूँ। देखो बहुत लंबे समय पहले से ही यहाँ पर इसके बारे में चर्चा की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने, एनजीटी ने, पहले बहुत सारी अलग अलग बॉडीज़ यहाँ पर पटाखों के ऊपर बैन लगाती हुई आई हैं बहुत लंबे समय से, और ख़ासकर यहाँ पे दिवाली के टाइम पर, क्योंकि पटाखे बहुत ज़्यादा जलाए जाते हैं जिसकी वजह से पोल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो वो बेसिकली यहाँ पर एक रीज़न देखने को मिलता है। तो अब अगर हम लोग बात करें फायर क्रैकर्स के थ्रू जो एयर पोल्यूशन हो रहा है, आखिरकार ये पोल्यूशन क्या है और इससे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, ये जानना थोड़ा सा रेलिवेंट हो जाता है। देखो होता क्या है, ये जो फायर क्रैकर्स है, जो पटाखे हैं, ये कहीं ना कहीं हवा के अंदर जो पॉल्यूटेंट्स और जो डस्ट है ना, उसको बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देते हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। और जब ये पटाखा फूटता है उसके बाद में जो डस्ट पार्टिकल्स है वो सब आपको आसपास एयर के अंदर देखने को मिल जाते हैं। बहुत सारे केमिकल्स उसके अंदर देखने को मिलते हैं, जैसे copper, zinc, sodium, lead, magnesium, cadmium, ये सारी चीज़ें हो गई। साथ ही साथ में बहुत सारे पॉल्यूटेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे ऑक्साइड ऑफ सल्फर, नाइट्रोजन, ये सारी चीज़ें यहाँ पर इनमें प्रेजेंट होती हैं। और इससे क्या होगा, कि देखो अगर ये एनवायरनमेंट में रिलीज़ होगा, क्योंकि हमें दिख नहीं रहा है, इनविजिबल है, लेकिन बहुत ज़्यादा हार्मफुल पार्टिकल्स हैं जिससे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचेगा ही, उसके साथ साथ जो लोगों की हेल्थ है उसको भी यहाँ पर एक नुकसान पहुँचता हुआ नज़र आएगा। अब बात की जाती है इन पटाखों के अंदर आखिरकार कौन कौन से हार्मफुल एलिफेंट्स एलिमेंट्स होते हैं। तो हार्मफुल एलिमेंट्स की अगर हम लोग बात करें तो इसमें आपको कॉपर देखने को मिलेगा। अगर कॉपर है वो एनवायरनमेंट में रिलीज़ हो जाए, इंसान के कांटेक्ट में आए, तो इससे यहाँ पर उसका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो इरिटेट होता हुआ नजर आएगा। देन उसके बाद कैडमियम नज़र आएगा। कैडमियम से यहाँ पर एनीमिया वाली सिचुएशन नज़र आएगी और इंडिया के अंदर एनीमिया ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है। आपने पता है कि हर सेकेंड वुमेन एनीमिया से सफ़र कर रही है। एनीमिया मतलब यहाँ पर प्रॉपर आपको बॉडी के अंदर ब्लड नहीं देखने को मिलेगा, आयरन की काफ़ी बड़ी कमी देखने को मिलेगी। फिर तीसरा आपको यहाँ पर इसमें जिंक देखने को मिलता है। फिर या कहीं ना कहीं आपको लेड देखने को मिलता है। लेड क्या करता है, डायरेक्टली नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। जिंक क्या करेगा, वॉमिटिंग को बढ़ाएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद मैग्नीशियम देखने को मिल जाता है, सोडियम देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि अगर इंसान के कांटेक्ट में आती हैं और उस चीज़ से क्या क्या इम्पैक्ट पड़ेगा वो मैंने आपको यहाँ पर बताया, जो कि कहीं ना कहीं हेल्थ को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर सकता है। अब यहाँ पर बात ये की जा रही है कि आखिरकार इशू क्या है। इशू पता यह है कि पिछले साल भी ये न्यूज़ में था और इस साल भी न्यूज़ में, बहुत ध्यान से इस बात को सुनना। जब पटाखों को देखा गया तो उसमें एक चीज़ और पाई गई। जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो तो हैं ही, उनसे क्या क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है वो तो आपने देखा। उसके अलावा एक बेरियम कंटेंट भी देखने को मिला है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे पूछा जा सकता है बेरियम के बारे में। तो इसके अंदर बेरियम कंटेंट भी पाया गया है क्योंकि एक केमिकल एनालिसिस किया गया था और एनालिसिस के बाद में पता ये चला कि बेरियम का इस्तेमाल किया गया है इन पटाखों की मैन्युफैक्चरिंग के अंदर में। अब ये जो बेरियम है ये आप देख पाओगे कि इसका यूज़ क्या होता है या फिर आप कह सकते हो कि इसका नुकसान क्या है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। बेरियम की वजह से यहाँ पर जो पटाखा है ना, इससे एयर पॉल्यूशन बढ़ जाता है और एयर पॉल्यूशन के साथ साथ जो नॉइज़ पॉल्यूशन है, क्योंकि बेरियम नाइट्रेट की वजह से जो साउंड है ना वो और ज़्यादा हो जाती है पटाखे की, तो नॉइज़ पॉल्यूशन भी आपको इंक्रीज़ होता हुआ नजर आएगा, ऐसा यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन किया जाता है। बाकी बेरियम के बारे में कुछ बातें जान लो क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्योंकि आपका जीएस पेपर नंबर थ्री के अंदर ना साइंस एंड टेक भी आता है। तो बेरियम का जो बेसिकली सिंबल है वो आपको बी एक देखने को मिलेगा। इसका जो एटॉमिक नंबर है वो है 56, एटॉमिक मास 137.327, ये इसका एटॉमिक मास देखने को मिलेगा। बाकी और भी कुछ रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। बेरियम को डिस्कवर किया गया था हम्फ्री डेवी के थ्रू। क्लियर हो गई बात, आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट रेलिवेंट आर्टिकल की तरफ आते हैं। अब इस प्रकार की चीज़ें ना आपको पहले भी नज़र आई हैं। देखो इस वाले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर टू से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस के अंदर इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन का टॉपिक देखने को मिलेगा, वहाँ से भी हम लोग लिंक कर सकते हैं। बात क्या की जा रही है कि देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर लगभग पाकिस्तान के जो टेररिस्ट हैं, जो आतंकवादी हैं, उनको टेररिस्ट का डेजिग्नेशन देने के लिए दो प्रपोजल्स आए थे, लेकिन क्या हुआ, चाइना ने उन दोनों ही प्रपोजल्स को वापस से ब्लॉक कर दिया है।
मतलब ऐसी हरकत पहले भी यहाँ पर चाइना कर चुका है। यानी इंडिया और यूएस कोशिश ये क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जो भी पाकिस्तान के टेररिस्ट हैं ना, जो भी आतंकवादी हैं, उनको यूएन की जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो 1267 वाली लिस्ट है ना, इसके अंदर उनको बेसिकली यहाँ पर एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट का करार दिया जाए कि वो यूएन डेजिग्नेटेड आतंकवादी हैं। लेकिन यहाँ पर इंडिया और यूएस का ये प्रपोजल था, लेकिन चाइना ने इसको ब्लॉक किया क्योंकि आपको पता है चाइना का जो सपोर्ट है वो पाकिस्तान की तरफ काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि पाकिस्तान का काम ही सिर्फ और सिर्फ चाइना की वजह से चल रहा है। तो यहाँ पर ये जो लिस्टिंग है ना, ये किसके लिए थी? ये थी लश्कर तैयबा का जो फाउंडर है हाफिज़ सईद का जो सन है तलहा सईद और शाहिद महमूद, इनके लिए यहाँ पर ये लिस्टिंग थी। अब इन दोनों को ही क्या किया जा रहा था, आतंकवादी का डेजिग्नेशन देने के लिए एक प्रपोजल लेकर आया गया था, लेकिन उस प्रपोजल को यहाँ पर चाइना ने ब्लॉक कर दिया। अब ये ही दोनों जो आतंकवादी हैं ये कहीं ना कहीं इंडिया के अंदर जो अलग अलग टेरर अटैक्स हुए हैं ना, उसके रिस्पॉन्सिबल हैं। जैसे कि यहाँ पर छब्बीस ग्यारह अटैक के बारे में पता होगा, छब्बीस ग्यारह अटैक जो मुंबई के अंदर हुआ था ट्वेंटी सिक्स इलेवन, तो ये जो अटैक है इसके पीछे का भी यहाँ पर यही दोनों का दिमाग है, इन्हीं दोनों का यहाँ पर रोल देखने को मिला है। बट चाइना ने यहाँ पर फिलहाल के लिए अभी इस मामले को ब्लॉक कर दिया है। देन उसके बाद में यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो है ना, ये आने वाले टाइम पर और ज़्यादा चर्चा में आने वाला है। क्यों? क्योंकि अगला सप्ताह क्या होगा कि जो इंडिया है वो काउंटर टेररिज्म कमेटी जो सीटीसी है इसको होस्ट करने वाला है। तो इंडिया यहाँ पर होस्ट करेगा जो भी काउंटर टेररिज्म कमेटी के सारे मेंबर्स होंगे उनको, और यहाँ पे चाइना का यूएन एम्बेसडर भी होने वाले हैं, तो ये लोग भी होंगे। इन चीज़ों को इंडिया होस्ट करेगा मुंबई के अंदर, ये आपको मीटिंग देखने को मिलने वाली है। साथ ही साथ में इन लोगों को विजिट करवाया जाएगा, जो छब्बीस ग्यारह मेमोरियल है वो भी वहाँ पर विजिट करवाया जाएगा। इसी इवेंट का यह पार्ट है, ये भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। क्लियर हो गई बात। तो छोटा सा आर्टिकल था, ज़्यादा कुछ यहाँ पर था नहीं। ऐसी कोशिश इंडिया और यूएस ने मिलकर पहले भी की थी कि पाकिस्तान के आतंकवादी को यूएन डेजिग्नेटेड लिस्ट के अंदर डाल दिया जाए, यूएन डेजिग्नेटेड आतंकवादी घोषित कर दिया जाए, बट चाइना यहाँ पर बार बार रोकने लगता है, चाइना पाकिस्तान को अपना सपोर्ट दिखाने लगता है। क्लियर हुई बात। अब देखो इस आर्टिकल के बेसिस पर आपको पढ़ना क्या है, क्योंकि डायरेक्टली आर्टिकल से कोई क्वेश्चन बनेगा नहीं, डेफिनेटली आपको नहीं पता है इसके बारे में। आपको बस खाली ये पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखना है, जब आप लोग रिलेशंस को पढ़ोगे तो इस चीज़ को कोट कर सकते हो कि हाँ चाइना कैसे इंडिया के अगेंस्ट में जा सकता है, इन चीज़ों के अंदर इसको एज ए एग्जांपल हम लोग कोट कर सकते हैं। बट बाकी जैसे कि आपको पता है जीएस पेपर नंबर टू के अंदर इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन का टॉपिक है, तो वहाँ के लिए आपको यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में पढ़ लेना है। और इस साल तो दबाकर यूएनएससी न्यूज़ में रहा है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, आपको पता है, मतलब रोज़ाना ही आर्टिकल ये न्यूज़ में रहता है या फिर एक आध दिन छोड़कर आता रहता है। काफ़ी बार हमने कवर भी किया है। चलो आज एक छोटा सा रिवीजन करते हैं बिना नोट्स के कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है क्या, देखते हैं हमें कितना याद है।
देखो, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को एस्टेब्लिश किया गया था एक यूएन चार्टर के थ्रू 1945 में, ठीक है ना। ये बात आपको मैंने बता रखी है। आपको यूनाइटेड नेशन के पांच ऑर्गन्स के बारे में बताया, वैसे तो टोटल आपको छः ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं। क्या, इस बात को ध्यान से सुनना, यूनाइटेड नेशन के टोटल छः ऑर्गन्स नज़र आते हैं। वो छः ऑर्गन कौन कौन से हैं? एक है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, फिर दूसरा आपको देखने को मिलता है trusteeship council, economic social council, international court of justice और सेक्रेटेरिएट। ये अलग अलग यहाँ पर छः और सॉरी पांच ऑर्गन्स हैं। इसमें छठा ऑर्गन कौन सा ऐड करोगे, वो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो यूनाइटेड नेशन के टोटल छः ऑर्गन्स हैं। छः ऑर्गन्स के अंदर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल भी आता है, उसके अलावा पांच और ऑर्गन्स आते हैं जो कि मैंने आपको बताए थे। पीडीएफ के अंदर इसके बारे में इन्फॉर्मेशन मैं डाल दूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अच्छा इसका आंसर आप लोग बताओ, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नीचे कमेंट सेक्शन में उसका हेडक्वार्टर लिखो, जगह कहाँ पर है, उसका मुख्यालय कहाँ पर है। साथ ही साथ में इस यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का काम क्या है? देखो, इसकी जो एक मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, वो ये है कि दुनिया भर में शांति को यानी पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करके रखना। फिर एक और रेलिवेंट रेलिवेंट बात, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर टोटल आपको पंद्रह मेंबर्स देखने को मिलते हैं, जिसमें से दस तो होते हैं नॉन परमानेंट मेंबर्स और पाँच होते हैं परमानेंट मेंबर्स। तो पांच परमानेंट मेंबर कौन कौन से हैं? पांच परमानेंट मेंबर में आता है यूएस, रशिया, फ्रांस, चाइना और यूके। बाकी नॉन परमानेंट मेंबर जो दस नॉन परमानेंट मेंबर हैं ये बदलते रहते हैं, ठीक है ना। इंडिया अभी के टाइम पर इसका एक हिस्सा है, ऑब्वियस सी बात है, नॉन परमानेंट नाम आ रहा है यानी चेंज होते रहते हैं। अब आपसे यहाँ पर एक और सवाल जो कि UPSC ने प्रीवियस ईयर के प्रीलिम्स में पूछा था, जो ये नॉन परमानेंट मेंबर चेंज होते हैं ये कितने साल में चेंज होते हैं, इनका टेन्योर कितने साल का होता है, नीचे कॉमेंट सेक्शन में आपको वो भी लिखना है। तो ये दो क्वेश्चन आपसे, इसका हेडक्वार्टर और यहाँ पर नॉन परमानेंट मेंबर का टेन्योर, इन दोनों ही चीज़ों को नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना कि वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दो। मैं याद दिला देता हूँ, एक छोटा सा टारगेट है फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हो और रोज़ाना करवाते भी हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak_Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। एक और छोटी सी इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वीडियो के अंदर, उनका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से दिया करो। अगर नहीं पता है तो सर्च करके दिया करो, क्योंकि नहीं पता है और आप सर्च करके फिर उसके बाद टाइप करते हो तो वो और अच्छे से याद रहता है, ठीक है ना। तो पार्टिसिपेट क्या करो। बाकी काफ़ी सारे लोगों के साथ में एंगेजमेंट बढ़ता रहता है, काफ़ी सारे लोगों के नाम याद होते रहते हैं, है ना, कि कौन कौन कैसे कैसे कनेक्टेड है, कौन कौन रेगुलर वीडियोस को देख रहा है। तो इस वजह से भी यहाँ पर कमेंट में ज़रूर से पार्टिसिपेट किया करो। आगे आते हैं next article, very very important. हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसके आगे लगा लेना, क्योंकि यहाँ पर वल्चर्स को लेकर बात की जा रही है। तमिलनाडु ने एक कदम उठाया है। तमिलनाडु ने यहाँ पर एक मिशन लॉन्च कर दिया है। उस मिशन के तहत क्या करने वाले हैं, जो एंडेंजर्ड, खासकर क्रिटिकली एंडेंजर्ड वल्चर्स हैं, उनको यहाँ पर बचाया जाएगा।
वल्चर को क्या बोलते हैं हिंदी में मुझे याद नहीं आ रहा है, गिद्ध बोलते हैं शायद, देख लेना एक बार, शायद गिद्ध ही बोलते हैं, है ना। तो ये जो वल्चर हैं इन्हीं को बचाने के लिए, इन्हीं को सेव करने के लिए तमिलनाडु ने इस प्रकार से एक मिशन को लॉन्च किया है। अगर हम लोग बात करें तो इनको बचाने के ऊपर इतना फोकस क्यों किया जा रहा है? देखो, क्योंकि एक चिंता वाली बात है इस प्रजाति को लेकर, क्योंकि ये एक ऐसी प्रजाति है जो कि बहुत तेज़ी से ख़त्म हो चुकी है। हाँ, बहुत तेज़ी से ख़त्म हो चुकी है, हो चु-, हो रही नहीं है, हो चुकी है। कुछ ही यहाँ पर आप कह सकते हो प्रजातियाँ बची हैं बस खाली इन वल्चर्स की। उनको बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी क्यों है, उसके पीछे का भी एक ठोस रीज़न है, वो रीज़न भी आपके साथ में मैं डिस्कस करूँगा। तो मेंशन ये किया गया कि आप देखोगे इंडिया के अंदर जो ये वल्चर की पॉपुलेशन है 1993 से लेकर साल 2003 के बीच में 96% तक डिक्लाइन हो चुकी है। 96% तक इनकी संख्या के अंदर एक गिरावट देखने को मिली है। केंद्र सरकार ने बहुत सारे प्लान चलाए हुए हैं ताकि हम लोग इनकी प्रजातियों को बचा सकें। सबसे पहला प्लान हमारे देश में स्टार्ट किया गया था साल 2006 में, फिर उसके बाद में अब ये दूसरा प्लान स्टार्ट किया गया है साल 2020 से लेकर 25 तक का। ये साल 2020 से लेकर 25 तक ये 5 साल का हमारी केंद्र सरकार ने टारगेट रखा है कि हम लोग इनकी पॉपुलेशन को, इनकी संख्या को वापस से बढ़ा पाएँ। तो ये हो गया हमारा नेशन वाइड प्लान पूरे देश के लेवल पर। इसी प्रकार से तमिलनाडु ने अपने स्टेट के लेवल पर एक कमेटी को बनाया है। वो कमेटी यहाँ पर काम करने वाली है, इन्फॉर्मेशन लेकर आने वाली है कि कैसे हम लोग वल्चर की पॉपुलेशन को बचा सकते हैं, खासकर कुछ ऐसे वल्चर जो कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। क्रिटिकली इंडेंजर्ड मतलब जिनकी संख्या लगभग ख़त्म ही है, कुछ नंबर में बचे हुए हैं, और वो कुछ मात्रा भी अगर ख़त्म हो जाए तो ये प्रजाति विलुप्त हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पर इसका कोई नाम और निशान नहीं रहेगा। तो इनको यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्चा की जा रही है। नाउ इस कमेटी के अंदर कौन-कौन होगा, कौन-कौन हेड करेगा, वो बात रखी जा रही है, सारे नाम दिए गए हैं, वो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अभी यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, तमिलनाडु के अंदर क्या सारी प्रकार की वल्चर पाई जाती है? क्योंकि वल्चर की अलग-अलग प्रजातियाँ हैं, बहुत सारी प्रजातियाँ हैं, क्या सारी मिलती हैं? नहीं, तमिलनाडु के अंदर केवल आपको 4 स्पीशीज़ देखने को मिलती हैं। वो 4 स्पीशीज़ कौन-कौन सी हैं? एक आपको देखने को मिलता है oriental white backed vulture, then दूसरा long billed vulture, then red headed vulture, और चौथा है इजिप्टियन वल्चर। ये 4 प्रकार की प्रजातियां आपको तमिलनाडु में देखने को मिलती हैं। तो बोला यह गया इनमें से जो पहली 3 हैं वो तो प्रॉपरली आपको तमिलनाडु में देखने को मिल जाती हैं, आराम से पाई जाती हैं, नीलगिरिस में या फिर सत्यमंगलम वाले एरिया में आराम से मिलती हैं। लेकिन जो लास्ट वाली है इजिप्टियन वल्चर, ये इजिप्टियन वल्चर आपको केवल धर्मपुरी में देखने को मिलेगा। ये बात यहाँ पे बोली जा रही है। तो कमेटी का फोकस यही है कि हम वल्चर को बचा सकें। क्यों? क्योंकि वल्चर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारे एनवायरनमेंट के अंदर। हमारे एनवायरनमेंट को वो सेव करता है, हमारे एनवायरनमेंट को साफ़ सुथरा रखने का काम करता है। पता है जो भी गार्बेज होता है उसको कलेक्ट करने में वल्चर का एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो आप कहोगे ऐसा कैसे? अब आओ इसको थोड़ा सा और डिटेल से लेकर चलते हैं।
इसकी सारी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन आपको नीचे स्क्रीन पर दिख रही होगी। पता है, ये तो आर्टिकल हम लोगों ने अभी पढ़ा, इससे पहले चार दिन पहले एक और आर्टिकल पब्लिश हुआ था, चार दिन पहले की न्यूज़ है, उसको भी मैं आपको समझा देता हूँ। एक रीसेंट अकॉर्डिंग, एक रीसेंट स्टडी के अकॉर्डिंग बात करें तो बताया यही जा रहा है कि बहुत सारी जो वल्चर की प्रजातियाँ हैं ना, ये पहले क्या करा करती थी, जैसे मान लो कोई भी गाय भैंस इनके ये इनकी डेथ हो जाती है तो इनकी डेड बॉडी को फेंक दिया गया। अब वो जो डेड बॉडी वो सड़ रही होती है और वो एनवायरनमेंट के अंदर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन फैला रही होती है, केमिकल को रिलीज़ कर रही होती है, बीमारियाँ फैला रही होती है। तो उस डेड बॉडी को साफ़ करने का काम किसका होता है? वल्चर का। वल्चर यहाँ पे पूरी तरह से उस डेड बॉडी को ख़त्म कर देता है, साफ़ कर देता है। तो वल्चर का एक बहुत बड़ा रोल होता है उस डेड बॉडी को एनवायरनमेंट से ख़त्म कर देना। लेकिन हमने पिछले टाइम पे ये देखा कि जो भी डेड बॉडीज़ पड़ी हैं ना, वल्चर की पॉपुलेशन बहुत कम होने के नाते वो डेड बॉडीज़ वहीं पर एज it is पड़ी हुई हैं, जिनमें से केमिकल्स बहुत ज़्यादा निकल रहा है। तो ये बात यहाँ पर आपको आर्टिकल में देखने को मिलेगा। इस बात की लेकर यहाँ पर पूरी की पूरी एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी। और अगर यहाँ पर सपोज़ एक मैं आपको चीज़ें बताता हूँ कि पॉपुलेशन जो वल्चर की लगातार कम हो रही है ना, वो इन डेड बॉडीज़ को खाने की वजह से भी हो रही है। तो आप कहोगे डेड बॉडीज़ को ये साफ़ कर रहे हैं एनवायरनमेंट से, और ये डेड बॉडीज़ को खाने की वजह से भी यहाँ पर इनकी हालत ख़राब हो रहा है, इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है। उसके पीछे का रीज़न क्या है? देखो रीज़न ये है ना, हम लोग जो भी हमारी लाइफ स्टॉक होती है, गाय भैंस का पालन करते हैं ना, तो उनके लिए एक चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है, एक ट्रीटमेंट का इस्तेमाल किया जाता है जिसका नाम है डिक्लोफेनेक। तो डिक्लोफेनेक पेन किलर का इस्तेमाल किया जाता है, गाय भैंस को दिया जाता है। तो यहाँ पर इनको देने के बाद में सपोज़ यहाँ पर कोई बीमार है गाय, उसको ट्रीटमेंट दिया जा रहा है इस मेडिसिन का, और ट्रीटमेंट देते देते यहाँ पर उस गाय भैंस की या फिर मृत्यु हो जाती है। तो उसको जैसे एनवायरनमेंट में डाल दोगे ना, उस डेड बॉडी को डाल दोगे, तो वल्चर जब यहाँ पर उस डेड बॉडी को खा रहा होगा तो होगा ये कि वो जो डिक्लोफेनाक है उसके अंदर जाएगा, और डिक्लोफेनाक वल्चर के लिए बहुत ज़्यादा बुरा है, उसके किडनी फेलियर तक यहाँ पर ये आ जाता है। तो इस चक्कर में हम देखेंगे जो पॉपुलेशन है ये वल्चर की, इसमें भी एक बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिला है। क्लियर हुआ? ये मैंने आपको जो पिछला आर्टिकल है वो भी लिंक कर दिया है, हालांकि वो जो आर्टिकल है वो डाउन टू अर्थ के अंदर आया था, लेकिन आज आर्टिकल यहाँ पर खुद The Hindu के अंदर एक अलग आर्टिकल है बेसिकली, तो दोनों टॉपिक को मैंने मर्ज कर दिया। नाउ अब आते हैं एक रेलिवेंट पार्ट पर, जहाँ से आपके प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है कि आखिरकार वल्चर की जो प्रजातियाँ इंडिया में, इसके बारे में क्या-क्या इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है। सबसे पहली बात आप देखोगे कि ये जो वल्चर एक बर्ड की कैटेगरी के अंदर आता है, कैरियन ईटिंग बर्ड, मांस खाने वाला बर्ड है। तो ये जो इस प्रकार की बर्ड होती है, इनकी 22 प्रजातियां पाई जाती हैं। इन 22 प्रजातियों में से एक प्रजाति वल्चर की नज़र आती है। ये आपको ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिक्स वाले रीजन में देखने को मिल जाती हैं। इनका काम क्या है? इनका काम है जो हमारा नेचर के अंदर गार्बेज है ना, जो कूड़ा है, उसको कलेक्ट करने का ये काम करते हैं, हमारे एनवायरनमेंट को बिल्कुल साफ़ सुथरा रखते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। वल्चर का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है, कैसे मैंने आपको बता दिया, डेड बॉडीज़ को साफ़ करने में एक बहुत बड़ा काम ये लोग करते हैं।
अब अगर हम लोग बात करें इंडिया की, तो भारत के अंदर इन वल्चर की टोटल नौ प्रजातियां पाई जाती हैं। टोटल नौ प्रजातियां कौन कौन सी हैं? तो यहाँ पर oriental white backed, long billed, slender billed, Himalayan red headed, Egyptian bearded, cinereous, then Eurasian griffon. ये अलग अलग नौ प्रकार की जो प्रजातियां हैं ये टोटल भारत में पाई जाती हैं, जिसमें से चार आपको तमिलनाडु में देखने को मिल रही हैं, ये मैंने आपको बता दिया था, जिनको बचाने के लिए काम किया जा रहा है। लेकिन पता है खास बात ये देखने को मिलती है, जो ये नौ प्रजातियां हैं इनमें से ज़्यादातर प्रजातियां अभी एक्सटिंक्शन की डेंजर पर हैं, यानी ख़त्म होने के कगार पर हैं। रीज़न क्या है? रीज़न मैंने आपको बता दिया, पॉपुलेशन क्रैश कैसे हो रही है। अभी मैं आपको इन सभी नौ प्रजातियों के वल्चर का आयुष्यन स्टेटस कैसे कैसे याद रखना है, कहाँ कहाँ पर लिखा हुआ है, वो दे देता हूँ। तो ये चार्ट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर टोटल नौ की नौ प्रजातियाँ हैं जो कि भारत में पाई जाती हैं। इसको अगर मैं जूम करूँ तो आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर नज़र आएगी। ये जो पिक्चर है मैं आपको पीडीएफ में दे दूंगा, आप लोग प्लीज़ अपने पास में इसको रख लेना। और खासकर जो जो वल्चर्स न्यूज़ में रहते हैं, जैसे कि अभी ओरिएंटल वाला ये वल्चर न्यूज़ में है तमिलनाडु की वजह से, तो ये इसका आईयूसीएन स्टेटस ध्यान रखना, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। देन उसके बाद दूसरा वाला कौन सा है, लॉन्ग बिल्ड वाला न्यूज़ में है, ये भी तमिलनाडु में है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है अगेन ये भी। देन इजिप्टियन वाला न्यूज़ में है, ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। देन रेड हेडेड वाला न्यूज़ में, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। तो जो जो वल्चर न्यूज़ में आता रहेगा उनका आईयूसीएन स्टेटस ध्यान रखना। भारत के अंदर ये नौ ही पाए जाते हैं, तो इन्हीं में से ही क्वेश्चन बनेगा। इसको ध्यान रखोगे तो ज़्यादा रेलिवेंट रहेगा, क्योंकि कभी भी क्वेश्चन बन सकता है। आईयूसीएन स्टेटस को लेकर प्रीलिम्स में UPSC ने पहले भी क्वेश्चन पूछे हैं, इस वजह से मैं आपसे बोल रहा हूँ। ठीक हो गया, नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ अगला आर्टिकल एंडोसल्फान से संबंधित है और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एंडोसल्फान वाला केस अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है, ये भी लगातार न्यूज़ में बना हुआ है। आज से लगभग एक डेढ़ महीने पहले इसका डिस्कशन मैंने आपके साथ में किया था, आज ये फिर से न्यूज़ में आ चुका है। एंडोसल्फान को लेकर जो दयाबाई हैं, इन्होंने यहाँ पर एक आप कह सकते हो कि भूख हड़ताल पर ये बैठी थी, अब ये भूख हड़ताल को ख़त्म किया गया है। जैसी सरकार ने क्लैरिफाई किया कि हम लोग यहाँ पर जो भी विक्टिम्स हैं ना, उनके ट्रीटमेंट को लेकर काम करेंगे। एंडोसल्फान ना एक ट्रेजेडी हुई थी, एक घटना हुई थी, उस घटना के अंदर बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई थी। अब बहुत सारे लोगों की मृत्यु के साथ साथ में बहुत सारे लोगों की हेल्थ बुरी तरह से डैमेज हो गई थी, बहुत सारे लोग डिसेबल हो गए थे, बच्चे मारे गए थे, बहुत बुरे हालात हो गए थे एंडोसल्फान ट्रेजेडी के अंदर में। तो उन लोगों को लेकर जो भी लोग प्रॉब्लम सफ़र कर रहे हैं उनको ट्रीटमेंट देना, और साथ ही साथ में आप कह सकते हो कि जिन लोगों की मृत्यु हुई है उनके फैमिली को कंपनसेशन देना। उसमें सरकार, खासकर केरला की सरकार बहुत डिले कर रही थी, क्योंकि ये पूरा इंसिडेंट कहाँ पे हुआ था, केरला के अंदर। तो केरला की सरकार बहुत डिले कर रही थी, कंपनसेशन देने में बहुत ज़्यादा देरी कर रही थी जो भी एंडोसल्फान के विक्टिम्स थे।
या फिर आप कह सकते हो कि उनको ट्रीटमेंट देने में बहुत ज़्यादा देरी कर रही थी। उसको लेकर एक भूख हड़ताल करी गई थी, सोशल एक्टिविस्ट हैं दयाबाई, इनके थ्रू इसको एंड किया गया। सरकार ने यहाँ पर बोल दिया है कि हाँ, जो एंडोसल्फान विक्टिम्स हैं इनको सपोर्ट कर रहे हैं हम लोग और इनके लिए सोल्यूशंस लेकर आ रहे हैं और इनको हम लोग ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं और जो जिन लोगों की मृत्यु हुई थी इस ट्रेजेडी के अंदर में उनकी फैमिली को कंपनसेशन दिया जा रहा है। अभी कुछ ही लोगों को कवर किया गया है, लेकिन धीरे धीरे बाकी सारे लोगों को भी ये कंपनसेशन दे दिया जाएगा जिन भी लोगों के फैमिली मेम्बर की मृत्यु हुई थी इस एंडोसल्फान ट्रेजेडी के अंदर में। क्लियर हुई बात? वो आपको ये इन्फॉर्मेशन आर्टिकल में देखने को मिलती है। छोटा सा ही आर्टिकल है ये, इतना सही। इसके अलावा यहाँ पे आपको पढ़ना क्या है, थोड़ा सा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन पढ़ना है, वो बहुत रेलिवेंट होने वाला है क्योंकि देखो जो टॉपिक ना लगातार न्यूज़ में है वो मैं मतलब क्या करता हूँ ना, टेलीग्राम पर ये चीज़ें अपने एक पर्सनल ग्रुप है मैं उसमें शेयर करता रहता हूँ। तो जब मैं चीज़ें सर्च करता हूँ तो मुझे पता चलता रहता है ये कब कब न्यूज़ में है। तो इस साल जब एंडोसल्फान की बात कर रहा हूँ, इसको इतना इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये इस साल ना दसियों बार न्यूज़ में आ चुका है। तो हमेशा मैं जब भी इंपॉर्टेंट बोलता हूँ ना तो वो चीज़ ये याद रखना कि लगातार वो इस साल कवर करी गई है, लगातार महीने टू महीने यहाँ पर कवर हुई है, ठीक है ना। तो मैं वही चीज़ को यहाँ पर इंपॉर्टेंट बोलता हूँ क्योंकि जो कि लगातार न्यूज़ में देखने को मिल रही है, लगातार चर्चा हो रही है उसकी, और वहीं से क्वेश्चन बनते भी हैं, ज़्यादातर मोस्टली क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलते हैं। अब चलो आते हैं टॉपिक पर। एंडोसल्फान की जब बात की जाती है तो एंडोसल्फान है क्या? एंडोसल्फान बेसिकली एक ऑर्गन क्लोरीन इंसेक्टिसाइड है। इंसेक्टिसाइड मतलब जो कीटनाशक है, जो हमारे फसलें होती हैं उसके अंदर कीड़े ना लगें उसके लिए हम लोग बहुत सारी इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल करते हैं, पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो उसी प्रकार का यहाँ पर आपको ये एंडोसल्फान देखने को मिलता है। इसको सबसे पहली बार लाया गया था नाइनटीन फिफ्टीज़ के समय पर और इसका एक कॉमन नाम है जिसको नाम बोलते हैं थियोडन। तो आपसे पूछा जाए थियोडन क्या है तो थियोडन भी बेसिकली एंडोसल्फान ही है। एंडोसल्फान को हम लोग थियोडन के नाम से जानते हैं। मतलब जो व्यापार होता था ना वो एंडोसल्फान के नाम से नहीं हुआ करता था, व्यापार थियोडन के नाम से हुआ करता था। लेकिन यहाँ पर ये बहुत खतरनाक निकला। ये जो इंसेक्टिसाइड है ना, इसके अंदर ताकत थी कि ये कहीं ना कहीं इंसान के ब्रेन को डैमेज कर दे, इंसान की फिजिकल डिसेबिलिटी को लेकर आ जाए, इंसान को मार दे, इतना खतरनाक था ये। होता ये था कि इसका इस्तेमाल करते थे हम लोग कुछ फसलों के ऊपर, जैसे कॉटन की फसल हो गई, कैश्यू की हो गई, फ्रूट्स, टी, पैडी, टोबैको, इनकी फसल के ऊपर इसको छिड़का जाता था ताकि वहाँ पे जो कीड़े वगैरह हैं उनको रोका जाए, जैसे white fly, aphid, beetle, worm, इन सब का अटैक ना हो फसलों के ऊपर, इस वजह से इसका यूज़ किया गया। और होता यहाँ पर यह है कि एक बार यूज़ करने पर बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो गई है केरला के अंदर में, जिस वजह से यहाँ पर इसके ऊपर बैन भी लगा दिया गया था। और मैं आपको बता दूँ, केरला के अंदर जब ये पूरा इंसिडेंट होता है तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर केरला सरकार को इसको लेकर कंपनसेशन देने के लिए बोला था कि जिन भी लोगों की मृत्यु हुई है आपको कंपनसेशन देना होगा। लेकिन केरला सरकार कुछ भी नहीं कर रही थी, कंपनसेशन वगैरह नहीं दे रही थी, कुछ ही लोगों को दिया था, कुछ ही लोगों को दिया था। तो उसके चक्कर में सुप्रीम कोर्ट काफ़ी नाराज़ भी था। सुप्रीम कोर्ट ने केरला सरकार की इस इस चक्कर में फटकार भी लगाई थी कि आपको यहाँ पर ये पूरा करना होगा, क्योंकि 2017 में सुप्रीम कोर्ट अपना जजमेंट दे चुका था कि जो भी विक्टिम्स हैं ना उनकी फैमिली को लगभग पाँच लाख रुपए पे करने होंगे। लेकिन केरला सरकार ऐसा नहीं कर पा रही थी। तो अब यहाँ पर ये काम करना स्टार्ट कर दिया है और जो बाकी बचे कुछ लोग हैं उनको भी ये बेसिकली जो भी इनका कंपनसेशन है वो प्रोवाइड करवाया जा रहा है। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने इस एंडोसल्फान के ऊपर ऑलरेडी बहुत पहले ही बैन लगा दिया था, ये आपने पता होना चाहिए। देखो 2015 की बात है, 2015 में इसकी मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर, इसकी सेल के ऊपर, यूज़ के ऊपर, एक्सपोर्ट के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर इसके ऊपर बैन लगा दिया था। क्यों? क्योंकि ह्यूमन हेल्थ के लिए कहीं ना कहीं एंडोसल्फान काफ़ी ज़्यादा खतरनाक साबित हो रहा था। क्लियर हो गई बात? तो ये था यहाँ पर आर्टिकल के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट टर्म्स, जो भी इंपॉर्टेंट टर्म्स कर रहा हूँ, सॉरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो वर्ड्स थे वो ध्यान रखना, जैसे थियोडन के बारे में ध्यान रखना, एंडोसल्फान क्या है, इसका इंपैक्ट क्या पड़ता है, ये ध्यान रखना। नाउ यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है एथिक्स के पर्सपेक्टिव से। यहाँ पे मैं आपसे आपके पॉइंट ऑफ व्यू पूछना चाहूँगा, इस आर्टिकल के बेसिस पर आप क्या सोचते हो ये पूछना चाहूँगा। देखो हुआ क्या है ना कि यूपी के अंदर पिछले कुछ टाइम में कुछ रेप देखने को मिले हैं। तो उस रेप के केसेस यहाँ पर जब आए, कोर्ट के अंदर आए, तो हुआ यहाँ पर ये कि लगभग आप कह सकते हो पांच ऐसे रेप के केसेस निकल कर आए। एक एक्यूज़ था पांच रेप के केसेस में, और अभी आप देखोगे तो कुछ रेप के केसेस में ना कुछ लोगों को एक तरीके से बेल दे दी गई है, उनको छोड़ दिया गया है कुछ रेप के केसेस में। बेल पता है क्यों दी गई? एक कंडीशन के बेसिस पर कि जो रेपिस्ट है, जिसने आप कह सकते हो कि किसी के साथ में रेप किया है, वो बेसिकली तैयार हो चुका है कि हाँ वो उसके साथ में शादी करेगा। तो एक कंडीशन ये थी, उस कंडीशन के बेसिस पर यहाँ पर उसको छोड़ा गया। तो कहने का पर्पज़ यहाँ पर यह है कि कोर्ट ने उसको किस कंडीशन पर छोड़ा कि वो रेडी हो चुका है कि वो विक्टिम के साथ में शादी करेगा। तो आप यहाँ पर क्या इस चीज़ से कितना सहमत हैं, आप नीचे कमेंट सेक्शन में ये लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसके बारे में अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ को लिख सकते हैं, आप इस चीज़ से सहमत हैं या नहीं हैं। सहमत हैं तो क्यों हैं, उसके पीछे के कुछ लॉजिकल रीजंस, और सहमत नहीं हैं तो क्यों नहीं है, उसके पीछे के कुछ लॉजिकल रीजंस। और जिसका भी बहुत अच्छा यहाँ पे आंसर होगा ना, जिसके बहुत अच्छे पॉइंट ऑफ व्यूज़ होंगे, उसको मैं पिन कर दूंगा, बाकी सारे लोग भी यहाँ पर उसको पढ़ पाएंगे। तो ये अलग अलग केसेस के अंदर हुआ है। देखोगे एक दिनेश कुमार का केस हुआ है, मोनू सॉरी मोनू सिंह का केस हुआ है, ठीक है ना। फिर ऐसे यहाँ पर अलग अलग केस इस प्रकार से देखने को मिले हैं, जिसके अंदर कुछ इस प्रकार से कदम उठाया गया, विक्टिम के साथ में यहाँ पर शादी करने की जो कंडीशन है उसके बेसिस पर रेपिस्ट को बेल मिल चुका है। तो आप कितने सहमत हो इन चीज़ों से बता सकते हो नीचे कमेंट सेक्शन में विद रीज़न, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि हाँ है या नहीं है, लॉजिकल रीज़न आपको लिखना है। नव आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है। यहाँ पे बात क्या की जा रही है कि जो केंद्र सरकार है वो कुछ डेस्टिनेशंस को प्रमोट करेगी पंद्रह राज्यों के अंदर। पंद्रह राज्यों के अंदर कुछ डेस्टिनेशंस को, कुछ जगह को प्रमोट करने वाले हैं एक स्कीम के अंदर में, उसका नाम है स्वदेश दर्शन टू। अब यहाँ पर क्या है मैं आपको समझाता हूँ। स्वदेश दर्शन का काम है कि इंडिया के अंदर जो टूरिज़्म है उसको बढ़ाना, टूरिज़्म को इंक्रीज़ करने का काम करती है। यहाँ पे आप देखोगे जैसे प्रयाग प्रयागराज हो गया, चित्रकूट हो गया, ग्वालियर हो गया, ये आपको पंद्रह राज्यों में से कुछ इंपॉर्टेंट शहर यहाँ पर निकाले गए हैं, प्रयागराज, चित्रकूट और ग्वालियर। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं उनको प्रमोट किया जाएगा ताकि हम अपने कंट्री में जो टूरिज़्म है उसको बढ़ा सकें, है ना। यहाँ पे जो टूरिज़्म डेस्टिनेशन है, जैसे कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि फॉर एग्जांपल किसी भी एरिया में कुछ इंपॉर्टेंट जगह है घूमने के लिए, तो उसको पूरी तरह से प्रमोट किया जाएगा ताकि लोग वहाँ पर घूमने आएँ। उसको रिवाइव करने के ऊपर फोकस किया जाएगा, वहाँ के डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया जाएगा ताकि टूरिज़्म को एक बढ़ावा दिया जाए। तो ये जो इनिशिएटिव है ये सब कदम उठाया गया स्वदेश दर्शन टू के अंदर। तो स्वदेश दर्शन बेसिकली एक स्कीम है, वन वाली आई थी, अभी यहाँ पर ये टू है, मैं आपको समझाऊंगा इस टू का मतलब क्या है। तो ये जो पंद्रह राज्य हैं ना, पंद्रह राज्य इस स्वदेश दर्शन टू का पहले फेज़ में कवर किए जा रहे हैं। इनमें मध्य प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर अलग अलग एरियाज़ को, अलग अलग डेस्टिनेशन को प्रमोट करने के बारे में बात की जा रही है। उन डेस्टिनेशन को प्रमोट किया जाएगा ताकि वहाँ पे टूरिज़्म बढ़े। और ये जो स्कीम है ये कहीं ना कहीं hundred percent centrally funded scheme है, यानी कि इसमें जितना भी पैसा खर्च जाएगा वो केवल और केवल केंद्र सरकार खर्चेगी। और इस स्कीम का फोकस यहाँ पर यह है कि हम लोग अपने कंट्री में खुद डोमेस्टिक टूरिज़्म को इंक्रीज़ कर सकें, क्योंकि हम लोग आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव को ऑलरेडी लेकर आ चुके हैं, ये हमारा पर्पज़ है। अब आप कहोगे इससे फ़ायदा क्या होगा? देखो, पहली बात जो स्वदेश दर्शन स्कीम है इसको 2014-15 में लॉन्च किया गया था। इसका मेजर काम था टूरिज़्म को प्रमोट करना हमारे कंट्री के अंदर में। और टूरिज़्म प्रमोट होगा तो इससे, जैसे कि मान लो सपोज़ यहाँ पर एक एरिया है, यहाँ पर कुछ घूमने लायक है, तो सब लोग वहाँ पर जाएंगे घूमने के लिए, तो उस एरिया में पैसा खर्चेंगे, ऑब्वियस सी बात है, वहाँ पर गए हैं तो अलग अलग तरीके से पैसा खर्च जाएगा, तो इससे उस एरिया का ओवरऑल डेवलपमेंट होने लगेगा, वहाँ पर बहुत सारी जॉब्स क्रिएट होने लगेंगी, लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलने लगेंगी, फिर वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वगैरह है उसके ऊपर भी काम करने लगेंगे। तो ये बेसिकली कहीं ना कहीं चीज़ों को एकदम बदल सकता है। तो टूरिज़्म के अंदर एक काफ़ी अच्छा पोटेंशियल होता है ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, उसके लिए यहाँ पे हमारी केंद्र सरकार काम कर रही है। अब मैं आपको थोड़ा सा स्वदेश स्वदेश दर्शन स्कीम के बारे में बताता हूँ। कॉन्टेक्स्ट क्या है? कॉन्टेक्स्ट यही है कि देखो अभी रिसेंटली भी ये न्यूज़ में था, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने क्या किया था, स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 को भी लॉन्च कर दिया था, जिससे यहाँ पर फोकस ये था कि हम लोग जो भी टूरिज़्म वाले डेस्टिनेशंस हैं वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को और ज़्यादा अच्छा कर सकें। स्वदेश दर्शन स्कीम को लॉन्च किया गया था 2014 और 15 के बीच में। इसका काम क्या था? इसका काम ये था कि जो भी थीम बेस्ड सर्किट्स हैं ना उसको डेवलप किया जाए। थीम बेस्ड सर्किट के ऊपर काम किया था स्वदेश दर्शन ने। मतलब थीम बेस्ड सर्किट का मतलब जैसे बुद्धिस्ट सर्किट को बनाया, कोस्टल सर्किट, बुद्धिस्ट सर्किट मतलब यह है बुद्धा जी से संबंधित, गौतम बुद्धा जी से संबंधित जितनी भी जगह है इंडिया के अंदर में उन सबको ट्रेन से कनेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। आप एक जगह से बैठोगे वो ट्रेन आपको सारी जगह घुमा कर लेकर आएगी वापस से।
थोड़ा खर्चा ज़्यादा लगेगा, लेकिन यहाँ पर इस प्रकार से आपको बुद्धिस्ट सर्किट देखने को मिलेगा। ऐसे रामायण सर्किट है, राम जी से संबंधित जो भी प्लेसेस हैं वहाँ पर आप घूमोगे। फिर उसके बाद में ऐसे यहाँ पर आपको Tirthankara circuit, wild life circuit, tribal circuit, Himalayan circuit, north east circuit, इस प्रकार से अलग अलग सर्किट्स लेकर आए गए। इसको बेसिकली यहाँ पे स्वदेश दर्शन स्कीम के अंदर इसको और ज़्यादा प्रमोट करने के बारे में चर्चा की जा रही थी। इसको लॉन्च किया गया था ताकि हम लोग इन सर्किट्स को और ज़्यादा आगे बढ़ाएं, इन सर्किट्स को डेवलप करें, यानी कि एक चीज़ से संबंधित, एक थीम से संबंधित यहाँ पर सारी जगह कनेक्टेड हों, एक थीम के बेसिस पर टूरिज़्म किया जाए। जैसे राम जी के अगर हम लोग टूर रामायण सर्किट की तरफ जा रहे हैं तो राम जी से संबंधित सारी प्लेसेस को घुमाया जाएगा जो कि उस सर्किट के अंदर आ रही हैं। क्लियर हुआ? तो जो स्वदेश दर्शन स्कीम है हंड्रेड परसेंट सेंट्रली फंडेड है, मैंने आपको बता दिया, सारा पैसा यहाँ पर केंद्र सरकार खर्चती है। इंपॉर्टेंस क्या है? देखो इंपॉर्टेंस यहाँ पर यही है कि टूरिज्म को ये बढ़ावा देगी। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव ये होगा कि टूरिज्म बढ़ेगा तो हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी, जॉब्स बहुत सारी जनरेट होंगी, लोगों के पास में लाइवलीहुड आएगा, लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा होगा। ऑब्वियस ही बात है जब पैसा कमाएंगे तो, है ना। या फिर आप कह सकते हो हमारा खासकर डोमेस्टिक टूरिज्म इंक्रीज़ होगा, कंट्री के अंदर डोमेस्टिक टूरिज्म इंक्रीज़ होगा, तो ये सारे काम देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद में ये स्वदेश दर्शन के बाद में स्वदेश दर्शन 2.0 लेकर आया गया। इसका काम था वोकल फॉर लोकल का, यानी कि हम अपने कंट्री में ही चीज़ों को डेवलप कर सकें, क्योंकि आत्मनिर्भर भारत के अंडर में ये सारा का सारा काम किया जा रहा था। तो अभी तो जो स्वदेश दर्शन केवल लेकर आया गया था वो बेसिकली सर्किट वाले चीज़ों को बनाने के लिए कराया गया था, ताकि यहाँ पर एक थीम से संबंधित सारी जगह को घुमाया जाए। फिर दूसरा यहाँ पर टूरिज्म डेस्टिनेशन के बारे में बात करता है, यानी कि एक डेस्टिनेशन आपको यहाँ पर बताया जाएगा और बेसिकली उस डेस्टिनेशन को जो हमारी केंद्र सरकार है वो प्रमोट करेगी, उस जगह को बहुत ज़्यादा प्रमोट करेगी ताकि जाके लोग वहाँ पर घूमने जाएँ और घूमने जाएंगे पैसा खर्चेंगे, वहाँ का ओवरऑल उस पर्टिकुलर एरिया का डेवलपमेंट आपको देखने को मिलता रहेगा। क्लियर हो गई बात, सिंपल हो गई, समझ में आ गया। कुछ भी इन्फॉर्मेशन अब यहाँ पर आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर कंबाइन करके आपको ये प्रोवाइड करवा दी है, ठीक है ना। चलो आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ अगले आर्टिकल मेंशन करता है कि हमारे पीएम मोदी प्राइम मिनिस्टर ने एक चीज़ के ऊपर फोकस किया है। उनका कहना यह है we have to work fast to solve challenges in space tech. जो स्पेस टेक्नोलॉजी है या फिर स्पेस सेक्टर है ना, यहाँ पे हम लोगों को बहुत तेज़ी से काम करना होगा ताकि जो चैलेंजेस हैं उनको सॉल्व कर सकें। हम अपनी जो इंडियन नेवी है, आर्मी है और हमारा एयरफोर्स है, इनको सपोर्ट प्रोवाइड करवा सकें। सैटेलाइट के माध्यम से नई नई चीज़ें हम स्पेस में लॉन्च करने के माध्यम से इनको भी अपने डिफेंस के मामले में इन लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड करवा सकते हैं, ऐसा आप कह सकते हो। तो ये सारी बातें डिफेंस एक्सपो के अंदर बोली गई हैं। आपको पता होगा डिफेंस एक्सपो चला है गांधीनगर के अंदर, यानी गुजरात में, जहाँ पे अलग अलग कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया। उन्होंने इंडिया के जो वेपन्स है, जो हथियार हम लोगों ने शोकेस करे थे उस डेफ एक्सपो के अंदर में, उन कंट्रीज़ ने वहाँ पे उन हथियारों को देखा है और बेसिकली अपना जो भी यहाँ पे उनको पसंद आया होगा, जिसमें भी इंटरेस्ट आया होगा, उसका ऑर्डर वगैरह आगे वो प्लेस करते हुए नजर आएंगे। इससे हमारी जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो और ज़्यादा प्रमोट होती हुई नजर आएगी। तो प्राइम मिनिस्टर ने इस चीज़ के ऊपर फोकस करते हुए एक बात और बोली है, वो ये है कि अभी हम लोगों ने, आपको पता होगा, फर्स्ट और सेकंड इंडिजनाइजेशन लिस्ट को लॉन्च कर रखा था। इंडिजनाइजेशन लिस्ट का मतलब यह है कि पहली लिस्ट में सपोज यहाँ पर 100 आइटम रख दिए और दूसरी लिस्ट में 100 आइटम रख दिए। ये आइटम कौन से हैं? ये वेपन्स के आइटम है, हथियारों के आइटम, कुछ ऐसे हथियार जो कि हम लोग अलग अलग देशों से परचेज़ करते हैं, ठीक है ना, अलग अलग कंट्री से परचेज़ करते हैं। तो हम लोगों ने ये दो लिस्टें लॉन्च करी थी और बोला ये था कि ये 100 आइटम्स ये रहे, 100 आइटम्स ये रहे। अब ये आइटम हम इन देशों से नहीं परचेज़ करेंगे, इनको बैन कर रहे हैं, इंडिया के अंदर इनका इंपोर्ट नहीं किया जाएगा। इंपोर्ट नहीं किया जाएगा मतलब यह है कि हम अपने कंट्री के अंदर इनको खुद बनाएंगे, खुद यहाँ पर इसको डेवलप करेंगे। अब इसी में यहाँ पर तीसरी लिस्ट भी प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च कर दी है, ठीक है ना। तो पीएम यहाँ पर तीसरी लिस्ट आज लेकर आ चुके हैं जहाँ पर 101 आइटम्स को वापस से रखा गया है। 101 आइटम्स और भी ऐसे वेपन्स, ऐसे हथियार आपको देखने को मिलेंगे, ऐसे डिफेंस इक्विपमेंट्स देखने को मिलेंगे जो कि अलग अलग देशों से हम लोग खरीद रहे थे, अब उनको आगे से नहीं खरीदा जाएगा, उसको हम अपने कंट्री में खुद से डेवलप करने वाले हैं, ठीक है ना। फिर यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं कि हमने बहुत सारी सैटेलाइट्स को लॉन्च कर रखा है स्पेस के अंदर में, उन सैटेलाइट के माध्यम से हमें तो मदद मिल ही रही है, अलग अलग देश भी मदद ले रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल 60 से ज़्यादा जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं ना, वो बेसिकली कहीं ना कहीं इंडिया की सैटेलाइट से हेल्प ले रही हैं। साउथ एशिया सैटेलाइट जो है ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव एग्जाम्पल है इसका। आने वाले कुछ सालों के अंदर या फिर आने वाले अगले साल की अगर हम लोग बात करें तो 10 और जो आसान कंट्रीज़ हैं उनको भी यहाँ पर इंडिया के सैटेलाइट का जो डेटा है ना उसकी मदद मिलती रहेगी, उस डेटा का वो लोग इस्तेमाल करते रहेंगे। सैटेलाइट के माध्यम से ज़मीन पर क्या चल रहा है उसका डेटा यहाँ पर मिलता रहेगा। उस डेटा से हमारी जो एयरफोर्स है, डिफेंस है, एयरफोर्स है, इंडियन आर्मी है और साथ ही साथ में हमारी इंडियन नेवी है, इनको भी यहाँ पर ये सपोर्ट मिलता रहता है, वो बात रखी गई है। तो स्पेस सेक्टर के अंदर हम लोग ग्रो हो रहे हैं। और बाकी मैंने आपको बताया कि एक काम ये भी कर दिया गया है, तीसरी लिस्ट को लेकर आया गया है। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो पॉजिटिव लिस्ट हैं ये आ चुकी हैं, तीसरी वाली लिस्ट भी आ चुकी है। तो टोटल अभी यहाँ पर 310 ऐसे आइटम हो चुके हैं, ऐसे वेपन्स इक्विपमेंट हो चुके हैं जो कि भारत अब उनको परचेज़ नहीं करेगा, उनको अलग अलग कंट्री से इंपोर्ट नहीं करेगा, इनके इंपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया गया है। इन सभी हथियारों को हम लोग खुद से अपने कंट्री के अंदर डेवलप करेंगे। तो ये बात यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर के थ्रू बोली गई है। स्टेटमेंट पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना होता है, बस खाली एक ओवरऑल ओवरव्यू ले सकते हो और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा बहुत दिमाग में आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल आपको यहाँ पर यह वाला देखने को मिलेगा, रुस्तम टू के बारे में बात की जा रही है, पिक्चर के बारे में नहीं हो रही है बात। Rustom two basically UAV that is unmanned aerial vehicle, यानी कि जो हमारा ड्रोन्स होता है आप वो कह सकते हो। तो रुस्तम टू का कंप्लीट ट्रायल हो जाएगा 2023 तक। ये बेसिकली एक ऐसा ड्रोन होने वाला है जो कि बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर उड़ेगा और बहुत लंबे समय तक उड़ सकता है। पता आज के टाइम पर ड्रोन में दिक्कत क्या होती है, ड्रोन में दिक्कत यही होती है, दो प्रॉब्लम होती हैं, ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं जा सकते और ज़्यादा देर तक ट्रैवल नहीं कर सकते क्योंकि उनके अंदर बैटरी लगी हुई है, कुछ देरी तक वो यहाँ पर उड़ पाएंगे। तो उसी एंडोरेंस को यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है, उसी पावर को यहाँ पर इंक्रीज़ किया जा रहा है। तो जो रुस्तम टू है ना, इसके अंदर बहुत सारी पावर्स आपको देखने को मिलेंगी और वो चीज़ें यहाँ पर अलग से ऐड करी गई हैं। ये कितना पावरफुल हो जाएगा, तो बात ये बोली जा रही है कि कहीं ना कहीं अगर हम लोग देखें तो रुस्तम टू ने अभी एक माइलस्टोन ऑलरेडी क्रॉस कर दिया है। पच्चीस हज़ार की फीट पर हम इसको उड़ा सकते हैं और दस घंटे तक उड़ा सकते हैं। ये तो यहाँ पर इसका अपने आप में रिकॉर्ड है, पिछले दिसंबर में ये रिकॉर्ड इसने दर्ज कर लिया था। लेकिन अब हमारा टारगेट ये है कि साल दो हज़ार तेईस तक हमें क्या करना है कि इसी रुस्तम टू को तीस हज़ार की ऊंचाई पर उड़ाना है और साथ ही साथ में तीस हज़ार फीट तक की ऊंचाई पर उड़ाना है और बीस घंटे तक उड़ाना है। तो इसी के ऊपर काम किया जा रहा है और इसका जो ये ट्रायल है ना वो दो हज़ार तेईस तक पूरा हो जाएगा, अगस्त के मंथ तक। वो बात यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन की गई है। क्लियर हो गया? चलो सिंपल बात है, आगे आते हैं। नाउ आते हैं बिजनेस सेक्शन पर, देखेंगे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल को। एक आर्टिकल आपको ये इकलौता आर्टिकल देखने को मिलेगा इकोनॉमी पर, वो यह है। इसको आप GS paper number two international relation से रिलेट कर पाओगे। तो बहुत रेलिवेंट आर्टिकल है, इसके ऊपर आने वाले टाइम पर पक्का Editorial कहीं ना कहीं पब्लिश होंगे। बात क्या की जा रही है, जो चाइना और इंडिया का टोटल व्यापार है, टोटल ट्रेड है, वो वन ट्रिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुका है। भले ही रिलेशन कितने ख़राब हो, कितने ही रिलेशन में इश्यूज़ आपको देखने हो, देखने को मिल रहे हो, लेकिन व्यापार रेगुलर चल रहा है और अभी वन ट्रिलियन डॉलर का ये व्यापार क्रॉस हो चुका है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और आपको पता है इसमें नुकसान किसका हो रहा है, तो आप कहोगे नुकसान किसका हो रहा होगा, इसमें इंडिया का नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग यहाँ पर इंपोर्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और चाइना को एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा कम कर रहे हैं। मतलब चाइना हमसे ख़रीद कम रहा है, बेच ज़्यादा रहा है अपना माल। तो ये जो ट्रेड आपको देखने को मिल रहा है ना, ट्रेड बैलेंस, ये कहीं ना कहीं चाइना के झुकाव में नज़र आ रहा है। और जब से दोनों कंट्रीज़ के जो कॉमर्स रिलेशन यानी कि व्यापार को लेकर रिलेशन एस्टेब्लिश हुए हैं, साल दो हज़ार में ये रिलेशन एस्टेब्लिश हुए थे, फिर उससे बाद से आप देखोगे तो अभी तक व्यापार बहुत तगड़ा तरीके से चल रहा है। वन ट्रिलियन डॉलर तक का इनका व्यापार क्रॉस कर चुका है। बीच में आप देखोगे जो ट्रेड गैप है वो थोड़ा सा नज़र आया था, पिछले कुछ दस सालों में ट्रेड गैप थोड़ा सा ज़्यादा नज़र आया, क्योंकि पिछले कुछ दस सालों में रिलेशंस थोड़े बहुत यहाँ पर ख़राब होते हुए नज़र आए और पिछले तीन से चार सालों में बहुत ही ज़्यादा रिलेशन ख़राब हो गए हैं। और मैं आपको पिछले साल की बात बताऊँ, साल दो हज़ार इक्कीस की, तो पूरे साल का जो ट्रेड था दोनों कंट्रीज़ के बीच में वो सौ बिलियन डॉलर क्रॉस कर चुका था। पिछले साल की बात बता रहा हूँ। वन ट्रिलियन डॉलर तो यहाँ पर जब से व्यापार के रिलेशन एस्टेब्लिश हुए हैं तब से इन्होंने यहाँ पर ट्रेड कर लिया है। लेकिन पिछले साल, साल दो हज़ार इक्कीस में सौ बिलियन डॉलर का व्यापार क्रॉस हो गया था इंडिया और साथ ही साथ में चाइना के बीच में, जिसमें से भारत ने केवल और केवल इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा करा था। और आप कह सकते हो कि हमें घाटा हो रहा था बहुत ज़्यादा का, लगभग हम लोग सत्तर बिलियन डॉलर के घाटे में चल रहे थे, क्योंकि हमने इंपोर्ट बहुत ज़्यादा कर रखा है और एक्सपोर्ट हमने बहुत ही ज़्यादा कम किया था। आप इमेजिन कर सकते हो।
ठीक है ना। पहली बार पिछले साल जो व्यापार है दोनों कंट्रीज़ का वो 125.6 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया था, जिसमें से भारत का इंपोर्ट 97 बिलियन डॉलर्स का था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि चाइना ने हमसे ख़रीदा कम और बेच बहुत सारा माल दिया। और यही जो व्यापार को लेकर टाइज़ है ना, ये स्टार्ट हो गए थे साल 2000 से लेकर, मैंने आपको इसके बारे में बताया। स्टार्टिंग में साल 2000 के समय पर दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो व्यापार था वो 3 बिलियन डॉलर का था और 2008 में ये 42 बिलियन डॉलर का पहुंचा और अब देखो 100-100 बिलियन डॉलर का ये व्यापार हो रहा है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। तो जो चाइना का व्यापार है इंडिया के साइड में, इसमें थोड़ा सा जो ट्रेड है वो भारत के लिए इम्बैलेंस नज़र आ रहा है, क्योंकि भारत इम्पोर्ट ज़्यादा कर रहा है और आने वाले टाइम पर ये और ज़्यादा क्रॉस करेगा। कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पर नज़र आ रही हैं। नज़र यह प्रॉब्लम यह है करंट अकाउंट डेफिसिट की। दिक्कत बस खाली यही है कि यहाँ पर भारत के लिए एक इम्बैलेंस है। हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा भी और एक्सपोर्ट कर रहे होते, यानी कि थोड़ा बराबर का मामला भी चल रहा होता तो ज़्यादा बेटर रहता, लेकिन घाटा इस समय इंडिया को थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल जाता है। हालांकि रिलेशंस ख़राब होने के बाद भी, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा सामान ऐसा ऐसी चीज़ें होती हैं जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं, एकदम से उसको खरीदना बंद नहीं किया जा सकता। एकदम से ख़रीदने से बहुत सारे प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं कंट्री के अंदर, तो धीरे धीरे यहाँ पर उसके ऊपर कदम उठाया जाता है। पर फिलहाल सिचुएशन क्या है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पर अभी आर्टिकल के अंदर बता दी है, ठीक है ना। चलो आते हैं उसके बाद में अगले आर्टिकल पर। नौ आते हैं Editorial Discussion पर। देखो आजकल क्या हो रहा है ना, Editorial अच्छे नहीं आ रहे हैं। कल कोई भी Editorial काम का नहीं था, वैसे आज के भी देखने को मिलते हैं। जैसे ये ऊपर वाला Editorial है, ये आपके काम का नहीं है, इस पर बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करना। मैं पढ़ चुका हूँ ऑलरेडी, तो आप लोग अपना टाइम वेस्ट मत करना, इससे ये फ़ायदा हो जाता है। ये आर्टिकल अच्छा है, यहाँ के बहुत सारे पॉइंट्स मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। इस Editorial को यहाँ पर इन तीनों राइटर ने बहुत अच्छे से लिखा हुआ है। लाइफ के बारे में चर्चा की जा रही है। रिसेंटली पीएम मोदी ने यहाँ पर एक लाइफ को लॉन्च किया है। लाइफ ये क्या है मैं आपको इसके बारे में डिटेल से समझाऊंगा। एनवायरनमेंट के बारे में बेसिकली डिस्कशन किया जा रहा है। फिर उसके बाद में आप देखोगे कुछ ऐसे प्रकार के एडिटोरियल्स हैं, इनको आप लोग स्किप क्या करो, पॉलिटिकल आर्टिकल से बिल्कुल बचा करो, ठीक है ना। मतलब पॉलिटिक्स से संबंधित जो आर्टिकल्स होते हैं वो आपके लिए बिल्कुल रेलिवेंट नहीं होते हैं, आप लोग उनसे बचा करो। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि Editorial अगर नहीं भी आता है, कोई अच्छा नहीं है, तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। क्यों? क्योंकि हम दूसरे अखबार से ले लेते हैं। तो हम लोग आज एक Editorial इंडियन एक्सप्रेस से भी लेंगे, इंडियन एक्सप्रेस का भी डिस्कस करेंगे। और इंडियन एक्सप्रेस के अंदर काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स आते हैं, बहुत बेहतरीन आते हैं। तो इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ग्लोबल हंगर इंडेक्स को लेकर आपको पता होगा, global hunger index recently report आई है। तो उस रिपोर्ट के बारे में चर्चा करता है कि आखिरकार यहाँ पर इस रिपोर्ट में क्या गलती हुई है, इंडिया की रैंक इतनी पीछे क्यों दी गई है, उसके पीछे के रीजंस, वो सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। तो डिस्कस करेंगे उसके बारे में। बट Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं हमेशा एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है फटाफट देख लेते हैं।
तो आज का मेंस का क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग सा है क्योंकि सारे करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, तो ज़रूर से इसको अटेम्प्ट करना। Despite major strides in nutritional security, India's position in global hunger index remains an area of concern. Critically analyze. देखो, इतना सारा हम लोग काम कर रहे हैं भुखमरी को ख़त्म करने के लिए, हंगर को ख़त्म करने के लिए। अलग अलग स्कीम्स चलाई जा रही हैं, अलग अलग प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं, अलग अलग योजना देखने को मिलेगी। तो न्यूट्रिशन सिक्योरिटी को प्रोवाइड करने के लिए बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी भारत के अंदर में हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो भारत की पोजीशन है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में वो काफ़ी बुरी रही। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हमारी रैंक काफ़ी ज़्यादा डाउन रही है। तो ये बेसिकली चिंता वाली बात है कि इतना सब कुछ करने के बाद भी रैंक काफ़ी डाउन रही है। तो आपकी क्या सोच और विचार हैं इस चीज़ के ऊपर, उस चीज़ के ऊपर आपको एक क्रिटिकली एनालिसिस देना है। क्रिटिसाइज़ नहीं करना है, क्रिटिकली एनालाइज करना है, मतलब आलोचना नहीं करनी है, डिटेल से एनालिसिस आपको प्रोवाइड करवाना है कि क्या क्या चैलेंजेस हैं अभी भी भारत के अंदर हंगर को लेकर, पॉवर्टी को लेकर, वो चीज़ें आप बहुत आराम से मेंशन कर सकते हो, ठीक है ना। अब आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना। जैसे फुल फॉर्म लिखोगे आपको वो चैनल मिलेगा। पैंतीस हज़ार के आसपास लोग जुड़े हुए हैं, आप लोग भी जाकर वहाँ पर अपने आंसर्स को लिख कर सबमिट कर सकते हो। और एक काम ज़रूर से करना है, आंसर को लिखने के साथ साथ एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू भी करना है। सभी लोगों को कोशिश करनी है कि एटलीस्ट दो दो आंसर्स को आप लोग रिव्यू कर लो। जैसे ही आप दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो इससे आपको भी फ़ायदा है, सामने वाले को भी फ़ायदा है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। पहली बात तो इसी वजह से बोल रहा हूँ दो आंसर्स को रिव्यू करना। इससे क्या होगा, आपके पास में बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो कि आपने नहीं लिखे थे। साथ ही साथ में सामने वाले की मिस्टेक्स को आप बता सकोगे कि हाँ सामने में उनकी आंसर के अंदर क्या क्या दिक्कतें नज़र आ रही हैं, और बता सकोगे कि हाँ आपको यहाँ यहाँ पर इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है। क्लियर हो गया? चलो आते हैं अब हम लोग अपने आर्टिकल की तरफ। A new lease for life for climate action. अच्छा, इस Editorial को हम लोग थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो मैंने आपको मेंस का क्वेश्चन दिया है ना, उसी से संबंधित वाला आर्टिकल कवर कर लेते हैं, क्योंकि वो इंडियन एक्सप्रेस पर है। तो हम लोग आज इंडियन एक्सप्रेस पर आते हैं। यहाँ पर आपको ये आर्टिकल देखने को मिलेगा, explain speaking reading global hunger index and India's government response. उसको लेकर एक तरीके से एक आप कह सकते हो कि डिटेल से आर्टिकल लिखा गया है कि सरकार ने यहाँ पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स को लेकर इसको रिजेक्ट क्यों किया, उसके पीछे का क्या कारण थे, और भारत की जो रैंकिंग है वो अभी भी इतनी ज़्यादा बुरी क्यों है इतना सब कुछ होने के बावजूद भी। तो उसको लेकर कुछ अच्छे पॉइंट ऑफ व्यूज़ यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं, आओ समझते हैं उसको। स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलना, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नोट्स की फॉर्म में मैं प्रोवाइड करवा देता हूँ। तो Editorial के नोट्स भी मिल जाते हैं, छोटे आर्टिकल्स के नोट्स भी आपको मिल जाते हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं कि देखो भारत ने बहुत ज़्यादा अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ को एक्सपीरियंस किया है। पिछले कुछ सालों में इकोनॉमी हमारी काफ़ी तेज़ी से ग्रो हुई है, है ना। हम लोग एक फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी बनकर आए हैं पूरे दुनिया भर में। लेकिन उसके अलावा भी जो हंगर और मालन्यूट्रिशन है, यानी कि जो भुखमरी है और जो कुपोषण है, ये अभी भी एक चिंता वाली बात बना हुआ है इंडिया के अंदर में। आप देखोगे कि बहुत सारी जो फूड सिक्योरिटी सिचुएशन है ना, ये लगातार इम्प्रूव हो रही है। हम लोगों ने अलग अलग तरीके से लोगों को फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाया, अलग अलग तरीके से लोगों को न्यूट्रिशन दिया जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद भी दिक्कत यहाँ पर यह है कि पॉपुलेशन आपको इंडिया में थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, तो एक बैलेंस्ड फूड प्रोवाइड करवाना कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम बन जाती है। और इस चक्कर में आप देखोगे इंडिया की जो प्लेस है ना ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर, वो पिछले साल के कंपैरिजन में थोड़ी सी और ज़्यादा डाउन हो चुकी है। साल 2021 में ग्लोबल हंगर इंडेक्स की अगर हम लोग बात करें तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022, इनमें 121 कंट्रीज़ की रैंकिंग को तैयार किया गया, जिसमें से इंडिया की रैंक 107 है, यह आपने पता है। अच्छा, साल 2021 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की क्या रैंकिंग थी, नीचे कमेंट सेक्शन में वो लिखना। अब देखो इसके रिस्पॉन्स में क्या बोला जा रहा है कि जो सरकार ने सरकार ने जैसे यहाँ पर इस इंडेक्स को देखा, अपने मेथोडोलॉजिकल कंसर्न्स दिखाएं, चिंता वाली बात यहाँ पर व्यक्त करी है और इस पर्टिकुलर इंडेक्स को ही रिजेक्ट कर दिया है। बोला हम इस इंडेक्स को एक्सेप्ट ही नहीं करने वाले। उसके पीछे का रीज़न है, रीज़न क्या है मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको समझना होगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स क्या है और ग्लोबल हंगर इंडेक्स कैसे लेकर आया जाता है। फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हाँ सरकार ने इसको रिजेक्ट क्यों किया। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स आपको नाम से पता चल रहा है, दुनिया भर में जो भी भुखमरी वगैरह है ना उसको देखने का काम करता है, उसको मापने का काम करता है कि आखिरकार भुखमरी का लेवल पूरे दुनिया भर में कहाँ पर है, है ना, कितना है, उस चीज़ को ये मापता है। और मापने का तरीका बेसिकली यह है कि इस ये चार चीज़ों का इस्तेमाल करता है। मान लो एक देश है, उसके अंदर ये जगह है या फिर ये कोई कंट्री है, उस कंट्री के अंदर मतलब कहीं पर भी अगर ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स को रिपोर्ट को तैयार करना है तो वो चार चीज़ें देखते हैं। चार चीज़ों में सबसे पहला आता है अंडर नॉरिशमेंट। अंडर नॉरिशमेंट मतलब ये होता है कि जो पॉपुलेशन है जब वो उनका जो कैलोरी है ना वो इनसफिशिएंट हो जाएगा, यानी कि उनकी जो कैलोरी की रिक्वायरमेंट है, सपोज 2000 कैलोरी की रिक्वायरमेंट है, लेकिन वो खाना खा रहे हैं सिर्फ 1200 कैलोरी के आसपास तक का, यानी कैलोरी बहुत ज़्यादा कम बॉडीज़ के अंदर जा रही हैं, आप ऐसा कह सकते हो। तो अंडर नॉरिशमेंट यही होगा क्योंकि प्रॉपरली कैलोरी बॉडी के अंदर जाएगी नहीं, तो इससे यहाँ पर आपके बॉडी जो है वो प्रॉपरली नरिश भी नहीं हो पाएगा। तो एक चीज़ तो ये देखी जाती है, पहली चीज़ यहाँ पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर ये देखने को मिलता है। दूसरा चाइल्ड स्टंटिंग देखने को मिलता है। चाइल्ड स्टंटिंग का मतलब यह है कि एक बच्चा जिसकी उम्र पाँच साल से कम है लेकिन उसकी जो हाइट है ना वो उसकी एज के हिसाब से बहुत कम है, वो कहलाती है चाइल्ड स्टंटिंग। ये भी एक कब हुआ होगा, क्योंकि जब उसको एक अच्छा खाना नहीं मिला होगा। फिर तीसरा कैटेगरी भी देखते हैं ये लोग, एक, एक, एक कैटेगरी है चाइल्ड वेस्टिंग।
चाइल्ड वेस्टिंग में क्या बोलते हैं कि कोई भी बच्चा जिसकी पाँच साल से कम उम्र है, जब उसका वेट, उसका जो वज़न है उसके हाइट के हिसाब से कम होता है तो वो चाइल्ड वेस्टिंग की कैटेगरी आती है। फिर चौथा आता है चाइल्ड मोर्टेलिटी, यानी कि जब पाँच साल से कम उम्र के बच्चे की जो मृत्यु हो जाती है, अपने पाँचवें बर्थडे से पहले उसकी मृत्यु हो जाती है, तो वो कहलाता है चाइल्ड मोर्टेलिटी। तो ये चार चीज़ों को देखता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स। क्या क्या रिवाइज करते हैं, under nourishment, child wasting, child mortality और साथ ही साथ में आपको देखने को मिलेगा चाइल्ड स्टंटिंग। ये चार चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। इन चार चीज़ों के बेसिस पर ग्लोबल हंगर इंडेक्स रेडी होता है। क्लियर हो गया। अब जिस भी कंट्री के अंदर ये चार चीज़ें अच्छी होंगी उसके बेसिस पर उस कंट्री को स्कोर मिलता है। स्कोर कितने में से देता है ये इंडेक्स? स्कोर देता है सौ में से। अब सौ में से जो स्कोर मिलता है इसमें कुछ तरीका अलग है। अब आप सोच रहे होंगे जिसका स्कोर सौ में से सौ होगा वो अच्छा होगा, लेकिन नहीं, वो सबसे खतरनाक कंडीशन में है। सौ में से जितना स्कोर कम होगा वो कंट्री उतना बेटर होगी, ठीक है ना। सौ में से स्कोर जितना कम होता रहेगा वो कंट्री उतना अच्छा परफॉर्म कर रही होगी, और स्कोर जितना ज़्यादा होता रहेगा उस कंट्री का परफॉर्मेंस बहुत बेकार होगा। फॉर एग्जाम्पल किसी का स्कोर मान लो बीस से लेकर बीस आ रहा है या बीस से लेकर चौंतीस या पैंतीस तक आ रहा है, तो कहीं ना कहीं वो सीरियस कैटेगरी में है, वहाँ पे सिचुएशन बहुत ख़राब है। मैंने बीस या चौंतीस कैटेगरी क्यों बताया है, इतना स्कोर क्यों बताया, क्योंकि इंडिया भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा, क्योंकि इंडिया का स्कोर 29.1 है। 29.1 आपको देखने को मिल जाता है भारत का स्कोर। तो स्कोर जितना बढ़ेगा उतना ज़्यादा खतरनाक सिचुएशन होगी उस देश के अंदर में, इतनी बात ध्यान रखना। नाउ सवाल यह आता है कि सरकार ने आखिरकार इस इंडेक्स को रिजेक्ट क्यों कर दिया, सरकार यहाँ पर इसकी आलोचना क्यों कर रही है? पहली चीज़, सरकार ने दो पॉइंट्स को रखा है एग्जैक्टली टू द पॉइंट. पहला पॉइंट सरकार यहाँ पर यह बोलती है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर जो भी ये भुखमरी को नापने का तरीका है ना, ये बहुत गलत है। बहुत गलत का मतलब यह है कि इन्होंने सिर्फ बच्चों के लिए, अगर हम लोग बात करें इनमें से जो चार इंडिकेटर हैं, चार इंडिकेटर में एक तो अंडर नॉरिशमेंट की बात करता है, बाकी सब चाइल्ड की बात करता है, चाइल्ड वेस्टिंग, चाइल्ड स्टंटिंग और चाइल्ड मोर्टेलिटी। यानी कि आप सिर्फ बच्चों का ही डेटा कलेक्ट कर रहे हो। अगर आप पूरे एंटायर पॉपुलेशन का, पूरी जनसंख्या का डेटा देखोगे तो वो बात अलग है, सिर्फ बच्चों बच्चों के डेटा के बेसिस पर इस इंडेक्स को रेडी किया गया है। तो global hunger index for child अगर ये होता तो, तो हम समझ सकते थे, लेकिन ये केवल अगर ग्लोबल हंगर इंडेक्स है तो इसमें इंडिया की रैंकिंग आपको इस प्रकार से नापती हुई जो देखने को मिली है ना, ये गलत है, ऐसे सरकार बोलती है। दूसरा, यहाँ पर सरकार ने क्रिटिसिज्म ये दिया है कि आप देखोगे ना, जो फोर्थ इंडिकेटर है ग्लोबल हंगर इंडेक्स का, जहाँ पे अंडर नॉरिशमेंट पीपल की बात करी जा रही है कि बहुत सारी जो पॉपुलेशन है वो अंडर नॉरिश है, तो पता है इन्होंने कितने लोगों का सर्वे किया है? केवल तीन हज़ार लोगों का। तीन हज़ार लोगों का यहाँ पर एक छोटा सा सैंपल साइज़ का उन्होंने सर्वे कर लिया। और अब तीन हज़ार के बेसिस पर जो इंडिया है, इंडिया जैसी कंट्री जिसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, मतलब दुनिया भर में जितनी जनसंख्या है उसका एक वन फिफ्थ पॉपुलेशन इंडिया के अंदर में है, तो आप इतने बड़े देश को यहाँ पर जस्टिफाई नहीं कर सकते हो एक छोटे से सर्वे की वजह से, ठीक है ना। एक छोटे से दो तीन हज़ार के सर्वे के बेसिस पर आप इतने बड़ी कंट्री को जज नहीं कर सकते। तो यहाँ पर इस चक्कर में भी ग्लोबल हंगर इंडेक्स को कंट्री ने रिजेक्ट कर दिया।
क्लियर हो गई बात। लेकिन अब एक क्वेश्चन ये आता है, राइटर ये बोलते हैं कि फिर भी अगर हम लोग बात करें, चलो इन्होंने इंडेक्स दे भी दी है, इंडेक्स के अंदर रैंकिंग थोड़ी सी डाउन देखने को मिलेगी, उसके पीछे का रीज़न है। रीज़न क्या है कि इंडिया के अंदर वाकई में हंगर और मालन्यूट्रिशन आपको थोड़ा सा देखने को मिलेगा। हंगर मालन्यूट्रिशन जो हो रहा है ना भारत के अंदर में, उसके पीछे का क्या रीज़न है वो यहाँ पर समझते हैं। पहला रीज़न आपको देखने को मिलेगा वो है पॉवर्टी बैकिंग हंगर, यानी कि इंडिया के अंदर आपको थोड़ी सी गरीबी जो है ना वह ज़्यादा है। पुअर लिविंग कंडीशंस आपको बहुत सारे लोगों की देखने को मिल जाती है, है ना, जिसकी वजह से आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं। ओवर पॉपुलेशन भी एक बहुत बड़ी दिक्कत है, यानी कि जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, जनसंख्या जितनी ज़्यादा होगी उतना यहाँ पर आप कह सकते हो फूड का एक्सेस थोड़ा सा लिमिटेड रहेगा, कम रहेगा। तो जनसंख्या ज़्यादा रहती, फूड का एक्सेस थोड़ा सा कम था, जिसकी वजह से मालन्यूट्रिशन जैसी प्रॉब्लम हुई। अच्छा खाना नहीं मिल पाएगा, प्रॉपर खाना नहीं मिल पाएगा, सफिशेंट खाना नहीं मिल पाएगा, जिससे यहाँ पर कुपोषण जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और ख़ासकर ये प्रॉब्लम्स आपको ज़्यादातर रूरल इंडिया के अंदर, गाँव के अंदर देखने को मिली हैं। देन उसके बाद में दूसरा आपको जो कारण देखने को मिल रहा है भुखमरी के पीछे का, वो है फॉल्टी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन। यानी कि आपको नहीं पता होगा, होता यह है कि जो भी अनाज होता है वो राशन में दिया जाता है, लेकिन एक चीज़ ये देखी होगी राशन में कौन सा अनाज दिया जाता है जो सबसे ज़्यादा बेकार होता है, पुअर क्वालिटी वाला होता है, है ना, जबकि जो हाई क्वालिटी होता है उसको यहाँ पर ओपन मार्केट में बेचना सही समझते हैं। तो वो बात यहाँ पे रखी जा रही है। तो कहीं ना कहीं ये फॉल्टी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो है ना, इसकी चक्कर में भी जो हंगर मालन्यूट्रिशन है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि जो अगर राशन की शॉप पे मिल भी रहा है ये अनाज, वो बेसिकली बहुत पुअर क्वालिटी का है। और राशन की शॉप कभी-कभी इरेगुलर बेसिस पर ओपनिंग होती है उनकी, मतलब कभी ओपन हो रही है कभी नहीं हो रही है, कोई इसमें देखभाल ही कर नहीं रहा है, तो इसके चक्कर में भी लोगों को कभी खाना मिल रहा है कभी नहीं मिल रहा। तीसरा यहाँ पर रीज़न आपको हिडन हंगर देखने को मिलेगा, यानी कि इंडिया एक हिडन हंगर जैसी प्रॉब्लम को फेस कर रहा है। तो आप सोचोगे हंगर तो हमने सुना है कि हाँ भुखमरी क्या है कि जब लोगों को खाना नहीं मिलता या प्रॉपर खाना नहीं मिलता तो वो हंगर वाली सिचुएशन है। ये हिडन हंगर क्या है, हिडन हंगर समझना। देखो होता यह है ना कि हिडन हंगर से मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन सफ़र कर रही है। हिडन हंगर का मतलब है कि लोगों को माइक्रो न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स तो हम लोग ले लेते हैं, जैसे रोटी चावल खा लिया उसमें कार्ब्स आपको मिल जाएंगे, है ना, थोड़ा बहुत प्रोटीन आपको मिल जाना है, तो वो प्रोटीन कार्ब्स ये जो भी चीज़ें हैं वो हमें मेजर फूड से मिल जाती है, जो भी यहाँ पर मोटा मोटा फूड हम लोग खा रहे हैं उससे मिल जाती है। लेकिन जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है जैसे कि मल्टीविटामिन हो गया या फिर हेल्दी फैट्स हो गया, ये सारे आपके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी ही हिडन हंगर कहलाती है, ठीक है ना। और ये इस वाली डाइट में होती नहीं है। आपने यहाँ पर केवल रोटी चावल से ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं, मल्टीविटामिन्स नहीं मिलते हैं, तो आप कह सकते हो ये भी कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम नज़र आती है। फिर उसके बाद में एक और दिक्कत बताई गई है, वो है जेंडर इनइक्वालिटी। पेट्रियार्कल माइंडसेट की वजह से, यानी कि पेट्रियार्कल माइंडसेट का मतलब है कि जो मेल है, जो पुरुष है, वो महिला से ऊपर है, उसको थोड़ा सा ऊपर दर्जा दिया जाए, वो बेसिकली पेट्रियार्कल माइंडसेट कहलाता है। तो ये जो जेंडर इनइक्वालिटी है ना, यहाँ पर जो गर्ल चाइल्ड है वो खासकर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम पे रहती है, क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। बच्चा जो खासकर लड़का है वो स्कूल जा रहा है, उसको मिड डे मील स्कीम का फ़ायदा मिल रहा है, है ना, उसको थोड़ा ज़्यादा खाना मिल रहा है, लेकिन गर्ल को बिल्कुल लास्ट में खाने को मिलता है, ऐसा देखने को मिलता है। या फिर कोई महिला है, कोई वेमेन है, वो सबको खिलाने के बाद में लास्ट में खा रही हैं, ठीक है ना, अपने आप को बहुत ज़्यादा लेस इंपॉर्टेंस उन लोगों को मिलता है, आप ऐसा कह सकते हो, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो जेंडर इनइक्वालिटी की वजह से भी यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत सारी गर्ल्स जो हैं वो कुपोषण का शिकार बनी हुई हैं। अब क्वेश्चन ये है, राइटर बोलते हैं हम लोग कर क्या सकते हैं, वे फॉरवर्ड इसका क्या हो सकता है। तो सबसे पहली बात तो आपको न्यूट्रिशन को देखना होगा, मतलब यह है कि आपको चीज़ों को मॉनिटर करना होगा। और न्यूट्रिशन का मतलब ये नहीं होता कि हाँ बस खाली सिर्फ खाना ही मिल जाए, खाने के अलावा आपकी एक अच्छी हेल्थ होनी चाहिए, प्रॉपर साफ़ पानी मिलना चाहिए, सैनिटेशन होना चाहिए, साफ़ सफाई होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी, इन सब चीज़ों को यहाँ पर फुलफिल करना होगा। कैसे कर सकते हैं? हमारे पास में अलग अलग स्कीम है, स्वच्छ भारत अभियान हो गया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हो गया, अंडर न्यूट्रिशन पॉलिसी हो गई, जैसे पोषण अभियान हो गया। अगर इन सबको साथ में मिलाकर अगर हम लोग लेकर आएँ तो पूरा होलिस्टिक कवरेज होगा, क्योंकि न्यूट्रिशन का मतलब केवल फूड नहीं, न्यूट्रिशन का मतलब सभी चीज़ है, साफ़ सफाई, साफ़ पानी, है ना, ये सब कुछ यहाँ पर इसके अंदर में आता है। तो राइटर बोलते हैं कि इन स्कीम्स को सबको साथ में लेकर आओ, साथ ही साथ में एक सोशल ऑडिट मैकेनिज्म को लेकर आओ, यानी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ को एक कंपलसरी काम करना होगा, एक ऑडिटिंग करनी होगी, चेक करना होगा काम चल कैसा रहा है। Mid day meal scheme suppose यहाँ पे हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर चल रही है, लेकिन जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं इसकी मदद से यहाँ पर क्या करना होगा, इसके बारे में पूरा का पूरा एक ऑडिटिंग करनी होगी, देखना होगा क्या क्या कैसे कैसे यहाँ पर काम चल रहा है, मॉनिटर करना होगा। और अगर मॉनिटर करेंगे तो हमें मिस्टेक्स पता चलेंगी, साथ ही साथ में वीकनेस पता चलेंगी, कहाँ कहाँ पर दिक्कतें हैं, क्योंकि अगर मॉनिटरिंग नहीं होगी तो जैसा काम चल रहा है चलता रहेगा, कुछ नहीं पता चलेगा। एक बार उसको देखोगे ना, सही से एनालाइज करोगे, उसकी ऑडिटिंग करोगे, उसकी रिपोर्ट तैयार करोगे, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ कहाँ कहाँ पर कमियाँ हैं। दूसरा ये काम करना चाहिए, राइटर बोलते हैं कि पीडीएस सिस्टम को रीओरिएंट कर लेना चाहिए। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो सिस्टम है, यानी कि जैसे राशन वाला सिस्टम मैंने आपको बताया ना, सरकार क्या करती है, किसान भाइयों से एमएसपी पर जो अनाज है उसको ख़रीदने के बाद में आपको जो ये अनाज है ये प्रोवाइड करवाती है राशन की दुकान पर, है ना। तो ज़रूरत है कि इन पीडीएस सिस्टम को वापस से रीओरिएंट किया जाए, यानी कि इस सिस्टम को थोड़ा सा और ट्रांसपेरेंट बनाया जाए, विश्वसनीय बनाया जाए, लोग विश्वास कर सके, एक अच्छा खाना आप प्रोवाइड करवा सको, एक हाई क्वालिटी का ग्रेन लोगों को दे सको। प्रॉपर ओपनिंग होनी चाहिए इन शॉप्स की, क्योंकि अगर प्रॉपर ओपनिंग भी नहीं होगी तो भी लोगों को यहाँ पे प्रॉब्लम होती हुई नज़र आएगी। एक अफोर्डेबल फूड होना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि हम लोग मेंटेन कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। फिर उसके बाद मैं मेंशन करते हैं राइटर किस चीज़ के बारे में। राइटर बोलता है कि एक काम और करना होगा, जो वेस्ट है ना उसको थोड़ा कम करना होगा। इंडिया में जो फूड वेस्ट है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, लगभग आप कह सकते हो सेवन परसेंट के आसपास का टोटल एनुअल फूड वेस्ट निकल कर आता है।
है ना। तो मतलब इंडिया के अंदर जितना भी एनुअल फूड प्रोडक्शन हो रहा है उसका सात परसेंट केवल वेस्ट नज़र आ रहा है। तो वो जो वेस्ट है, इतना सारा मतलब ख़राब हो रहा है सामान, जो भी हमारी सब्जियां हैं, फल हैं, वो सब ख़राब हो रहे हैं। उसके पीछे का रीज़न पता है क्या है? क्योंकि प्रॉपर उसको स्टोर करने की फैसिलिटीज़ नहीं है। प्रॉपर सब्जियां, अनाज या फिर जो फल है ना, फल की बात करें, फल और सब्जियां ये ज़्यादातर ख़राब होती हैं। उसके पीछे का रीज़न प्रॉपर कोल्ड स्टोरेज नहीं है, क्योंकि इनको ठंड में रखना थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है, रेफ्रिजरेटर में रखना थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप देखोगे जो खासकर डेवलप्ड कंट्रीज़ इन्होंने यही काम किया है, अपने आप पर उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया है और इसी वजह से इनका बहुत सारा पैसा ही बचता है, बहुत सारा खाना ही बचता है। जो बाहर की कंट्रीज़ हैं ये लगभग 200 मिलियन टन के आसपास अपने खाने को बचा लेती हैं, सेव कर लेती हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास में प्रॉपर रेफ्रिजरेशन की फैसिलिटीज़ हैं जहाँ पर खाने को ठंडा रखा जा सकता है। तो वो फैसिलिटीज़ इंडिया के अंदर आपको बहुत कम देखने को मिलती हैं। तो इसके चक्कर में हमें इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को लेकर भी कुछ ना कुछ कदम उठाने होंगे, ऐसा यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। फिर एट द लास्ट आपको देखने को मिलेगा कि हालांकि सरकार के क्या क्या इनिशिएटिव है इस हंगर को टैकल करने के लिए, भुखमरी से निपटने के लिए सरकार ने भी अलग अलग कदम उठाए हुए हैं, जैसे पोषण अभियान है, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है, फूड फोर्टिफिकेशन है, मिशन इंद्रधनुष है। ये कुछ अलग अलग स्कीम्स देखने को मिलेंगे। इसको लेकर मतलब आपसे क्वेश्चन बन सकता है, मतलब मेंस के अंदर आप कह सकते हो कि इनिशिएटिव के बारे में पूछ लिया जाता है, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। क्लियर हो गई इन्फॉर्मेशन। तो एक बहुत अच्छा Editorial था। मतलब आप हिंदू के और इंडियन एक्सप्रेस के Editorial में बस खाली एक डिफरेंस ये देख सकते हो कि वहाँ पर थोड़ी सी रेलिवेंट चीज़ें आ जाती हैं। इंडियन एक्सप्रेस में काम की चीज़ें जो कि आप सब कुछ नोट कर सको, अपना नोट्स के फॉर्म में लिख सको, एग्जाम में लिख सको, वो चीज़ें यहाँ पर थोड़ी सी नज़र आती हैं। तो मेरी कोशिश यही होती है कि कुछ भी कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Editorial, जैसे कभी कभी अच्छे नहीं आता है तो मैं वहाँ से भी ले लेता हूँ, तो वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना, वहाँ से भी कवर कर देता हूँ मैं। नाउ नेक्स्ट Editorial की बात करते हैं। अगला Editorial आपको हिंदू का देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये तीन राइटर आपको नजर आते हैं। इन तीनों ने मिलकर यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल को लिखा है। ये किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं? लाइफ फॉर क्लाइमेट एक्शन के बारे में। आओ इसको समझते हैं। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने नीचे यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवा दिए हैं। होता क्या, कॉन्टेक्स्ट क्या है इस आर्टिकल का? कॉन्टेक्स्ट ये है कि union minister of power and new and renewable energy, इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिसेंटली अग्नि तत्व को लॉन्च कर दिया। अग्नि तत्व मतलब एनर्जी फॉर लाइफ कैंपेन। ये लाइफ कैंपेन को लॉन्च किया गया ताकि हम लोग एक अवेयरनेस फैला सकें, एक जागरूकता फैला सकें एनवायरनमेंट के बारे में, क्योंकि प्रॉपरली हम लोग यहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर ही काम कर रहे हैं। अभी यहाँ पर अग्नि तत्व कैंपेनिंग के बारे में आपको क्या क्या पता होना चाहिए, पहले मैं आपको ये बताता हूँ। देखो यहाँ पर बोला यह जा रहा है ना कि जो ये लाइफ मूवमेंट आपको दिख रहा है, लाइफ मूवमेंट, इसका मतलब है life style for the environment. Life movement का मतलब क्या है? Life style for the environment, ये इसका एक पर्पज़ आपको नज़र आता है।
अब इस इसी चीज़ के ऊपर यहाँ पर काम किया गया है। हम लोग अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन देने को लेकर यहाँ पर ये एक तरीके से कदम उठा रहे हैं। ये जो आइडिया है ना लाइफ का, लाइफ का जो आइडिया है, इसको लाया गया था भारत के through 26 United Nation climate change conference of parties में। यानी कि आपको पता होगा साल 2021 पिछले साल ग्लासगो में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में ही यहाँ पर इस आइडिया को भारत ने इंट्रोड्यूस किया था, लाइफ मूवमेंट को। और ये जो आइडिया है ना, ये क्या करता है, ये बेसिकली एनवायरनमेंट के बारे में बातचीत करता है। अलग अलग लोगों को, एक्सपर्ट्स को लेकर आते हैं एक प्लेटफॉर्म पर जो कि एनवायरनमेंट के बारे में बातचीत करते हैं। इसी मिशन के साथ में यहाँ पर हम लोगों ने बात की थी यूज़ एंड डिस्पोज की। देखो आज के टाइम पर क्या होता है, आप सामान को इस्तेमाल करते हो और फेंक देते हो। उसके बजाय यहाँ पे क्या करना चाहिए, सामान का इस्तेमाल किया और जो आपने सामान का इस्तेमाल करने के बाद जब फेंका ना, तो उसको जो कबाड़ है उसको जल्द से जल्द रिसाइकिल कर रहे हैं हम लोग, रिसाइकिल कर लें, वापस उसको यूजेबल प्रोडक्ट बनाया जाए, उसको वापस से यूज़ किया जाए। इससे जो वेस्ट वगैरह वो थोड़ा कम होगा, एनवायरनमेंट को भी काफ़ी नुकसान होगा। तो बेसिकली यहाँ पर ये भी एक पर्पज़ आपको लाइफ का देखने को मिलता है। लाइफ कब आया समझ में आ गया ना। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, देखो इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है कि हम लोग क्या कर सकें, हम लोग प्रो प्लैनेट पीपल बना सकें। प्रो प्लैनेट पीपल मतलब जो कि एनवायरनमेंट को लेकर काम करें। पी थ्री समझना, पी थ्री मतलब प्रो प्लैनेट पीपल, ये तीनों पी से ही शुरू होते हैं। तो जो पी थ्री है ना, इसके मतलब इन्होंने क्या करना है, इन्होंने यहाँ पर एक कमिटमेंट लेकर चलना है कि हमें एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफस्टाइल को अपनाना है। यानी कि हम लोग ऐसा सामान इस्तेमाल करें, लोग जब प्रो प्लैनेट बनेंगे इसका मतलब यह है कि लोग एनवायरनमेंट को ध्यान में रखकर सारे काम करेंगे, एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफस्टाइल को व्यतीत करेंगे। जो भी चीज़ें इस्तेमाल कर रहे होंगे उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट एनवायरनमेंट के ऊपर नहीं पड़ रहा होगा, कुछ ऐसा आप लोग कह सकते हो। नाउ ये जो पी थ्री कम्युनिटी है ना, इनका काम यहाँ पर यही है कि इस प्रकार से एक इकोसिस्टम को क्रिएट कर देना जहाँ पर सारा काम ऐसा करना जो कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो, कोई भी यहाँ पर चीज़ें एनवायरनमेंट के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट ना पहुँचा रहा हो, ठीक है ना। बाकी इंडिया का अचीवमेंट कैसा रहा है एनवायरनमेंट को पूरी तरह से बनाने में या फिर एनवायरनमेंट के अंदर पोल्यूशन को कम करने में, एनवायरनमेंट को बचाने में भारत ने क्या क्या अचीव किया है उसके बारे में राइटर बोलते हैं, आओ उसको समझते हैं। पहली बात फॉरेस्ट कवर की बात करें तो भारत में जंगल वाला जो एरिया है ना वो पिछले कुछ समय में थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आया है। इंडिया के अंदर फॉरेस्ट कवर थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है। अब फॉरेस्ट कवर इंक्रीज़ होगा तो जो जानवर हैं वो भी यहाँ पर आपको इंक्रीज़ होते हुए नजर आएंगे, उनकी पॉपुलेशन यहाँ पर इंक्रीज़ होती हुई नजर आएगी। तो जो टोटल फॉरेस्ट कवर है ना, ये साल 2021 में 21.71% के आसपास का पहुंचा, जबकि साल 2019 में ये 21.67% था, साल 2017 में 21.5%। तो टोटल फॉरेस्ट कवर एरिया यानी जंगल का हिस्सा जो है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है। तो भारत यहाँ पर एनवायरनमेंट को बचाने में ये पहला कदम उठा चुका है। इस ये बेसिकली हमारा पहला अचीवमेंट नज़र आएगा। दूसरा अचीवमेंट क्या है, हम लोगों ने इलेक्ट्रिक कैपेसिटी को इंस्टॉल करने की जो पावर है वो बढ़ा दी है।
भारत का एक कमिटमेंट है, हमने यहाँ पर एक कमिटमेंट रखा था कि हम लोग क्या करेंगे, 40% के आसपास इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी को लेकर आएंगे from non fossil based fuel. मतलब यानी कि कुछ ऐसी एनर्जी को लेकर आएंगे, एक ऐसी इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी होगी हमारे पास में, इस प्रकार से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहे होंगे कि जिससे कोई पोल्यूशन ना हो। क्योंकि नॉर्मल जब आप लोग इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करते हो तो उसके लिए कोयले को जलाना पड़ता है, कोयला जलेगा तो उससे पोल्यूशन होगा। लेकिन अगर हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी तरीके से, एक रिन्यूएबल तरीके से अगर इसका प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें यहाँ पर कोई भी आप कह सकते हो कि पोल्यूशन नहीं होता हुआ नज़र आता है, ठीक है ना। तो इंडिया का एक टारगेट आप कह सकते हो, भारत का जो कमिटमेंट है वो यहाँ पर पूरा होता हुआ नज़र आया। हम लोगों ने काफ़ी सारी इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी को जो कि रिन्यूएबल एनर्जी से जनरेट हो रही है उसको लेकर काम किया। ईथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट हम लोगों ने बहुत पहले अचीव कर लिया। आपने पता होगा, होता यहाँ पर यह है कि देखो जो पेट्रोल है उसको हम बहुत ज़्यादा परचेज़ करते हैं अलग अलग देशों से, पेट्रोल बहुत ज़्यादा इंपोर्ट किया जाता है अलग अलग देशों से। अब पेट्रोल को इंपोर्ट करने से बचने के लिए या फिर पेट्रोल का इस्तेमाल कम करने के लिए हमने एक टारगेट रखा था कि हम अपने पेट्रोल में ईथेनॉल की ब्लेंडिंग कर देंगे, ईथेनॉल को उसके अंदर मिक्स कर देंगे। तो ये जो टारगेट है ना, वो टारगेट हमने पहले स्टार्टिंग में रखा था कि 10% ईथेनॉल को हम लोग पेट्रोल के अंदर मिलाएंगे और वो टारगेट हमें अचीव करना था। उस टारगेट को अचीव करने की तारीख ये थी कि 2022 में नवंबर तक अचीव करेंगे, लेकिन क्या अचीव कर लिया? बिल्कुल कर लिया, और आज से 5 महीने पहले ही अचीव कर लिया। तो वो टारगेट हम लोगों ने बहुत पहले अचीव कर लिया है। ये भी एक इंडिया के लिए आप कह सकते हो अचीवमेंट है। रिन्यूएबल एनर्जी टारगेट आप देखोगे तो हमारे देश का जो इंस्टॉल्ड रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है, यानी कि कुछ ऐसी रिन्यूएबल एनर्जी जो कि सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी है, ये देखोगे ना तो इंडिया के अंदर इसमें भी बहुत बड़ा अचीवमेंट हो चुका है। अभी तक अगर हम लोग बात करें तो सोलर एनर्जी इंडिया की जो कैपेसिटी है सोलर एनर्जी के मामले में वो वो 48.55 गीगावाट की है। विंड एनर्जी के मामले में 40.03 गीगावाट की है। स्मॉल हाइड्रो पावर के मामले में 4.83 की, बायो पावर के मामले में 10.62 की। तो इतनी कैपेसिटी भारत यहाँ पर ऑलरेडी अचीव कर चुका है इन अलग अलग सेक्टर्स में जहाँ से बिल्कुल भी पोल्यूशन नहीं होता है। बाकी कुछ और इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं जो कि इंडिया के एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन देने के लिए काम कर रहे हैं, उसके बारे में ध्यान में रख सकते हो। जैसे नेशनल अफॉरेस्टेशन प्रोग्राम हो गया, पेड़ लगाने के बारे में चर्चा करता है। National mission for green India, national action for on climate change, then उसके बाद में national biodiversity action plan, then rural livelihood schemes. तो ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपको अलग अलग इनिशिएटिव्स देखने को मिल जाएंगे जो कि बात करते हैं किस चीज़ के बारे में, इंडिया को और ज़्यादा मतलब इंडिया एनवायरनमेंट को और ज़्यादा प्रोटेक्ट कर पाए इस चीज़ के बारे में, ठीक है ना। तो ये कुछ रेलिवेंट पॉइंट्स थे जो कि आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस करे गए हैं एनवायरनमेंट को लेकर, ठीक है ना। तो लाइफ क्या है, लाइफ फॉर द एनवायरनमेंट, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। इसका काम क्या है वो मैंने आपको बता दिया, कैसे एनवायरनमेंट के अंदर प्रॉब्लम्स हो रही है वो मैंने आपको बता दिया, हमारे पीएम ने कब इसको लॉन्च किया वो हमने समझा, इंडिया ने किस किस चीज़ को लेकर एक रिकॉर्ड दर्ज कर दिया है, क्या क्या अचीवमेंट है वो हम लोगों ने यहाँ पर समझ लिया है, ठीक है ना। नाउ अब चलते हैं हम लोग आगे और फटाफट हम लोग देखते हैं आज की वोकेबलरीज़ को।
तो आज के वोकैब में सबसे पहला वोकैब आता है अनएबेटेड। अनएबेटेड मतलब बिना कमी के या फिर अटूट। दूसरा वोकैब आता है इनकम्बेंट। इनकम्बेंट मतलब होता है नेसेसरी फॉर समवन या फिर आप कह सकते हो अनिवार्य। फिर तीसरा आता है फिनेगल। फिनेगल मतलब होता है काम निकालना। देन उसके बाद में आता है इनऑक्यूलेटेड। इनऑक्यूलेटेड मतलब क्या होता है? टीका या वैक्सीनेशन। देन आता है लॉडेबल। लॉडेबल मतलब प्रशंसनीय या फिर आप कह सकते हो कि कोई प्रेज को डिज़र्व करता है, प्रशंसनीय भी आप यहाँ पर इसको कह सकते हो हिंदी में अगर हम लोग बोले तो। तो ये था ओवरऑल आज का हमारा The Hindu का सेशन। आई होप आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा, मज़ा आया होगा। सारे articles with proper background information cover किए हैं। अब फटाफट हम लोग अपने प्रीलिम्स के क्वेश्चन को देख लेते हैं। जो साल 2020 का प्रीलिम्स का क्वेश्चन था, एक टर्म है वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, ये कभी-कभी न्यूज़ में देखने को मिलता है। ये किस चीज़ को रेफर करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, क्रूड ऑयल, कच्चे तेल को रेफर करता है। बाकी मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जो बेसिकली स्टार्टिंग में आपने थंबनेल देखा है ना, वो मैरिज से संबंधित है। और मैरिज से संबंधित एक एग्जाम्पल आप अपने पास में कोट कर सकते हो। वो एग्जाम्पल क्या है कि साल 2020 से ही आप देखोगे तो बेंगलुरु ने विटनेस किया है कि बेंगलुरु के अंदर हर महीने एटलीस्ट एक चाइल्ड मैरिज यहाँ पर हो रही है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। साल 2020 से बेंगलुरु के अंदर एटलीस्ट हर महीने एक चाइल्ड मैरिज होती हुई नज़र आ रही है। तो वो चीज़ यहाँ पर नज़र आती है हम लोगों को, ठीक है ना। बेसिकली जो आपको थंबनेल देखने को मिला है ना, वो थंबनेल उस चीज़ के ऊपर है जैसे मैंने स्टार्टिंग में लगा रखा था। आ, अभी मैंने आपको वो समझाया है चाइल्ड मैरिज वाला। चाइल्ड मैरिज के साथ साथ आप लोगों ने अभी वो आर्टिकल देखा ना जो मैंने आपको बताया था कि शादी करने के लिए अभी यहाँ पे कोर्ट ने अलाउ किया है, तो आपको उसके ऊपर भी यहाँ पर अपनी जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ है वो लिखने हैं, ठीक है ना। बाकी आज आप लोग एक और चीज़ ट्राई करना, इंडिया के अंदर चाइल्ड मैरिज को लेकर क्या स्टेटस है उसके बारे में लिखना है कि इंडिया के अंदर चाइल्ड मैरिज का स्टेटस समझाना, प्लस क्या क्या रीजंस आपको देखने को मिलते हैं जिसकी वजह से चाइल्ड मैरिजेस यहाँ पर इंक्रीज़ हुई हैं, ठीक है ना। वो चीज़ें आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो। स्टेटस में सब कुछ आ जाता है, ठीक है ना। तो वो जो स्टेटस है वो पढ़ना मैंने आपको प्रोवाइड करवा रखा है पहले भी, तो पढ़ना, उसके बाद मैं यहाँ पर इसके बारे में भी ज़रूर लिखना, तो आपका एक और टॉपिक यहाँ पर तैयार हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी चर्चा हो रही है तो आप लोग का रेडी हो जाएगा टॉपिक। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।